हाय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। चलिए आज जो है हम आपकी जो ज्योग्राफी की मैराथन थी उसका दूसरा पार्ट हम लेकर आए हैं डियर फ्रेंड्स। इसमें जो है हम अपनी ज्योग्राफी की मैराथन को कंप्लीट कर लेंगे। डियर फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है रोजगार विद अंकित की जो पुस्तक आई हुई है सामान्य ज्ञान की, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी बताई जा रही है। और इस बुक की जो खास बात है, इसमें सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, चाहे किसी भी एग्जाम में आपके पूछे गए हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और पास के बेल आइकन को जरूर दबा लेंगे डियर फ्रेंड्स। और क्लास अच्छी लगे तो लाइक जरूर करेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, आज जो हम एट चैप्टर जो है पिछली क्लास में डिस्कस कर चुके थे मैराथन के टाइप से, और आज हम जो है नाइन्थ चैप्टर से शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है रोग कारक एवं उपचार। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ से हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को। तो इसमें क्वेश्चन नंबर आपको फर्स्ट मिलेगा। इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपसे क्या कहता है यहाँ पर कि भूजल में किस खनिज के संदूषण के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। जो ब्लू बेबी सिंड्रोम है वो किसके कारण होता है डियर फ्रेंड? तो यूपीएसआई 2017 में पूछे हुए क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा यहाँ पर, नाइट्रेट के कारण, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे, मानव आबादी में बीमारियों और उसके स्रोतों के सांख्यिकीय अध्ययन को रिक्त कहा जाता है। सांख्यिकीय अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सेकंड नंबर की हम बात करें डिफरेंस, महामारी विज्ञान कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका आता है, खसरा के उपचार के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले टीके का नाम क्या है? जो खसरा रोग होता है उसके उपचार के लिए हम एक इस्तेमाल करते हैं टीका, उस टीके का नाम क्या है डिफरेंट? तो ये भी यूपीएसआई 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो थर्ड नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंट, तो कौन सा एम एम आर आपका, तो कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और फोर्थ नंबर क्वेश्चन आपका आएगा, क्यू बुखार किस जीवाणु के कारण होता है? जो क्यू बुखार है वो किस जीवाणु के कारण होता है? तो यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा डिफरेंस, कॉक्सिएला बर्नेटी के द्वारा ये होता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। फाइव नंबर क्वेश्चन आता है, रोजेसिया एक आम बीमारी है जो मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? रोजेसिया जो है एक आम बीमारी है जो मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? तो पाँच नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, त्वचा। तो यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और सिक्स नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी की कमी से रतौंधी रोग होता है जो मानव में पूर्ण दृष्टिहीनता का कारण बनता है? रतौंधी जो रोग है किस विटामिन की कमी से होता है? जो डिफरेंस है सिक्स नंबर की हम बात करेंगे, विटामिन ए की कमी से आपका होता है। तो ऑप्शन नंबर बी है सही हो जाएगा। सेवन्थ नंबर क्वेश्चन आपका आता है, किस विटामिन की कमी के कारण इंसानों में रक्त अल्पता यानी जिसे एनीमिया कहते हैं वो होता है, कौन सी विटामिन के कारण? तो सेवन्थ नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी अगर जब आपके शरीर में हो जाएगी तो समझ लीजिए रक्त अल्पता का यहाँ पर जो है रोग हो जाएगा, यानी कि एनीमिया का रोग आपका हो जाएगा। एट नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, स्वस्थ लाल रक्त कण कोशिकाएं जो होती हैं उनके लिए कौन सा खनिज आवश्यक है जिसकी कमी के कारण एनीमिया जो आपका हो सकता है, किसके कारण? तो बहुत ही सिंपल है डिफरेंट, तो आयरन के कारण आपका ये हो सकता है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन पर हम आते हैं यहाँ पर। मिनी माता रोग का प्रकोप रिक्त द्वारा जल प्रदूषण के कारण हुआ था। किसके द्वारा? तो डिफरेंस नाइन्थ नंबर की हम बात करेंगे तो पारा मरकरी द्वारा जल प्रदूषण के कारण आपका हुआ था कौन सा? मिनी माता रोग का जो प्रकोप है। टेंथ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर तो आता है निम्नलिखित में से किस विषाणु स्वाइन फ्लू से होता है? किस विषाणु से जो है स्वाइन फ्लू आपका फैलता है? तो डिफरेंट दस नंबर की हम बात करेंगे तो एच वन एन वन जो विषाणु है जिसके कारण हमारा क्या है स्वाइन फ्लू आपका रोग फैलता है। तो ऑप्शन नंबर एक है सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपके एलेवेंथ नंबर क्वेश्चन पर। एंथ्रेक्स जो एक घातक रक्त रोग कारण रोग का कारण बनता है किस प्रकार का सूक्ष्म जीव है? तो डिफरेंस जो एंथ्रेक्स है जो एक प्रकार का रोग का कारण बनता है वो किस प्रकार का एक तरीके से आपका सूक्ष्म जीव है? तो एलेवेंथ नंबर की हम बात करेंगे तो आपका जीवाणु है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बारह नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्न में से कौन से सूक्ष्म जीव के कारण जो है प्लेग होता है? कौन सा जीव है जिसके कारण प्लेग होता है? तो बारह नंबर की हम बात करें डिफरेंस जीवाणु के यानी बैक्टीरिया के कारण हमारा क्या होता है प्लेग रोग होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे यहाँ पर शरीर में ऊतकों की अनियंत्रित वृद्धि के कारण निम्नलिखित में से कौन सा रोग होता है? किसके कारण? जो ऊतकों की अगर हमारी अनियंत्रित वृद्धि हो जाए उनसे कौन सा रोग आपका हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा डिफरेंस कैंसर आपका हो जाएगा। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौदह नंबर की हम बात करें यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है संक्रमित पशुओं के लार से प्रसारित होता है? जो संक्रमित पशु होते हैं हमारे इनकी लार से जो है कौन सा आपका रोग जो है होता है? तो डिफरेंस कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा यानी रेबीज। तो राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। और इसी के साथ फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ, निम्नलिखित में से किस रोग को रूबियोला भी कहा जाता है? कौन सा रोग है जिसको रूबियोला भी कहा जाता है? तो फिफ्टीन नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो खसरा को बोला जाता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन काला आजार रोग के लिए रोगवाहक के रूप में कार्य करता है? रोगवाहक के रूप में कार्य करता है तो कौन करता है? तो डिफरेंस यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सिक्सटीन नंबर का जो आंसर डिफरेंस बड़मक्खी जिसे हम बोलते हैं सैंड फ्लाई। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर। निम्नलिखित में से किस रोग को आमतौर पर मस्तिष्क ज्वर के नाम से जाना जाता है? मस्तिष्क ज्वर के नाम से जो है किस रोग को जाना जाता है? तो सेवनटीन नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो यहाँ पर हो जाएगा आपका मस्तिष्क शोथ जिसे हम बोलते हैं, जिसको हम बोलेंगे इंसेफ्लाइटिस आपका रोग उसे बोलते हैं। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ एटीन नंबर क्वेश्चन पर हम आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है लीवर कैंसर से जुड़ा है? लीवर की कैंसर से जुड़ा हुआ कौन सा रोग है आपका? तो एटीन नंबर की हम बात करेंगे तो हेपेटाइटिस बी। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और नाइनटीन नंबर हमारा क्वेश्चन आता है, सार्स का पूर्ण रूप क्या है?
सार्स का जो है पूर्ण रूप क्या है? तो 19 नंबर की हम बात करेंगे सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। कौन सा? सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम आपका हो जाएगा सार्स की फुल फॉर्म। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा यौन संक्रमण है? इनमें से कौन सा है जो यौन संक्रमण है? तो ट्वेंटी नंबर की हम बात करेंगे तो उपदंश हो जाएगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इक्कीस नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित रोगों में से किसे धनु स्तंभ यानी लकवा जिसे हम बोलते हैं हम मुख्य नाम से जाना जाता है, तो कौन सा रोग होता है आपका? तो इक्कीस नंबर की हम बात करेंगे टेटनस को हम कहते हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बाईस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म जीव हेपेटाइटिस बी रोग का कारण बनता है? हेपेटाइटिस बी के रोग का कारण कौन सा जीव बनता है? तो बाईस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर विषाणु, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और तेईस नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से किस रोग को हेनसेन रोग के रूप में जाना जाता है? कौन सा रोग है जिसे हम हेनसेन रोग के रूप में भी जानते हैं? तो तेईस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर कुष्ठ रोग को, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम चौबीस नंबर क्वेश्चन पर, आयोडीन के अपर्याप्त सेवन के कारण निम्नलिखित में से कौन सा रोग आपका होता है? आयोडीन का जो अपर्याप्त सेवन अगर आप करेंगे तो यहाँ पर कौन सा रोग आपका हो जाएगा? बहुत ही सिंपल सा आंसर डिफरेंस, घेंघा रोग आपका हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। पच्चीस नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से किस बीमारी को आमतौर पर पिंक आई जो है, पिंक आई गुलाबी आंख के रूप में जाना जाता है, किस रोग को? तो यहाँ पर पच्चीस नंबर का जो आंसर डिफरेंस है नेत्र शोध को हम यहाँ पर जानते हैं, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ छब्बीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन फाइलेरिया रोग के लिए रोगवाहक और वेक्टर के रूप में कार्य करता है? जो फाइलेरिया रोग आपका होता है जिसका जो है आपको क्या बताना है कि रोगवाहक के रूप में जो वेक्टर के रूप में कार्य करता है वो कौन होता है? तो छब्बीस नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो मच्छर हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, नींद की खराब गुणवत्ता और नींद में कमी निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी के लक्षण हैं? तो डिफरेंस कौन सी बीमारी के लक्षण होते हैं? तो यहाँ पर हो जाएगा निद्रा लोप, तो ऑप्शन नंबर एक है सही हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है कवक है यानी फंगल संक्रमण का एक उदाहरण है, फंगल संक्रमण का एक उदाहरण है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा अट्ठाईस नंबर का डिफरेंट, तो कौन सा हो जाएगा दाद यानी रिंग वर्म जिसे हम बोलते हैं, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण नहीं होता है? विषाणु के कारण नहीं होता है, इनमें से कौन सा रोग है? तो उनतीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंट, तो क्या हो जाएगा मलेरिया, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर हम तीस नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से किस रोग के कारण जो है स्मृति लोप होता है? स्मृति लोप जो है किस रोग के कारण होता है? तो थर्टी नंबर की हम बात करें डिफरेंस अल्जाइमर रोग के कारण, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो पेचिस से संबंधित है? पेचिस से कौन सा रोग आपका संबंधित है? तो इकतीस नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा? अमीबाइसिस जो हो जाएगा। कौन सा? अमीबाइसिस, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बत्तीस नंबर की हम बात करेंगे, कर्कटजन रसायन से होता है। जो कर्कटजन रसायन होता है उससे क्या होता है? और ये question UP triple S C PET दो हज़ार इक्कीस में पूछे हुआ क्वेश्चन है। तो बत्तीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंट, तो कैंसर होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पर तैंतीस नंबर आता है, निम्नलिखित रोग में से कौन सा रोग जो है फफूंद के कारण होता है? फफूंद के कारण कौन सा रोग होता है? तो तैंतीस नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका दाद होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौंतीस नंबर की हम बात करेंगे, मानव शरीर का कौन सा भाग है जो ऑस्टियोपोरोसिस यानी अस्थि शुष्कता से प्रभावित होता है? ऑस्टियोपोरोसिस से प्रभावित होता है कौन सा आपका शरीर का अंग जो है भाग है? तो चौंतीस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, तो हड्डियाँ, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम पैंतीस नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सा मानव रोग बैक्टीरिया के कारण उत्पन्न होते हैं? इनमें से कौन से रोग हैं जो बैक्टीरिया के कारण उत्पन्न होते हैं? तो पैंतीस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, आंतरज्वर यानी डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम छत्तीस नंबर क्वेश्चन पर, जीका वायरस रोग मुख्य रूप से रक्त द्वारा संक्रमित वायरस के कारण होता है। जो जीका वायरस है इसके मुख्य रूप से जो है किसके द्वारा जो है संक्रमण वायरस के कारण होता है? तो छत्तीस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, एडीज मच्छर के कारण, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा हुआ क्वेश्चन है यहाँ पर। तो सैंतीस नंबर की हम बात करेंगे, नेफ्राइटिस एक चिकित्सा स्थिति है जो रक्त को प्रभावित करती है। नेफ्राइटिस जो एक चिकित्सा स्थिति है जो किसको जो है प्रभावित करती है? तो सैंतीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस वृक्क को, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अड़तीस नंबर की हम बात करें यहाँ पर, ग्लूकोमीटर का उपयोग आमतौर पर रिक्त रोगी द्वारा मॉनिटर के रूप में किया जाता है। किसको? ग्लूकोमीटर को किसके लिए? तो डिफरेंस अड़तीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो अल्परक्त शर्करा यानी हाइपोग्लाइसीमिया को जो है मॉनिटर करने के लिए रूप में इसका उपयोग हम करते हैं ग्लूकोमीटर का, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। उनतालीस नंबर आपका आता है, एंथ्राक्स के टीके टीके की जो खोज है किसने की थी? जो एंथ्राक्स का जो टीका होता है उसकी खोज जो है किसके द्वारा की गई? तो राइट आंसर डिफरेंस क्या हो जाएगा यहाँ पर उनतालीस नंबर का, लुइस पाश्चर के द्वारा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा जो है रोग प्रोटीन के कारण कमी के कारण जो है होता है? प्रोटीन के कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो राइट आंसर की हम बात करेंगे तो आपका जो राइट आंसर होगा यहाँ पर, तो चालीस नंबर की हम बात करेंगे तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, कौन सा हो जाएगा आपका क्वाशियोरकर आपका जो है हो जाएगा, क्वाशियोरकर जो आपका रोग है वो हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे हम इकतालीस नंबर क्वेश्चन पर, निम्नलिखित में से किस तत्व की विषाक्तता के कारण इटाई इटाई रोग होता है? किस तत्व की विषाक्तता के कारण जो है इटाई इटाई रोग होता है? तो इकतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो क्या हो जाएगा? कैडमियम। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बाईस नंबर, बयालीस नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे डिफरेंस तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? निम्नलिखित में से क्या एक गुणसूत्र संबंधी विकार है? गुणसूत्र संबंधी विकार कौन सा है? तो बयालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर तो राइट आंसर हो जाएगा डाउन संरक्षण, यानी जिसे हम बोलते हैं डाउन सिंड्रोम। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे, शरीर में आयोडीन की कमी का लक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? शरीर में आयोडीन की कमी का जो है लक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो तैंतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंट थायराइड ग्रंथियों का सूजन यहाँ पर, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो चवालीस नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे यहाँ पर, एक ऐसी बीमारी जो बुखार, सीने में दर्द और वजन घटने घटने जैसे लक्षणों के साथ प्राय फेफड़ों में विकसित होती है, तो कौन सी बीमारी? तो चवालीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका हो जाएगा क्षय रोग। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायरस से होती है? कौन सी बीमारी है जो वायरस से होती है? तो पैंतालीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस तो पोलियो आपका हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। छियालीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस, निम्नलिखित में से किस खनिज के अभाव के कारण ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है? जो ऑस्टियोपोरोसिस है आपको पोरोसिस है, किस खनिज के अभाव के कारण हो सकता है? तो छियालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो कैल्शियम के कारण, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, प्राणघातक बीमारी इबोला उत्पन्न करने वाला कारक कौन सा है? जो इबोला प्राणघातक बीमारी है उसको उत्पन्न करने वाला कारक कौन सा है? तो सैंतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो विषाणु यानी जिसको बोलेंगे वायरस डिफरेंट, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और अड़तालीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर संचारी रोग है? निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर संचारी रोग है? तो अड़तालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो कौन सा हो जाएगा? मिर्गी। बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उनचास नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किसके द्वारा श्वसन तंत्र के रोगों का उपचार किया जाता है? श्वसन तंत्र का रोग, रोगों का जो उपचार है किसके द्वारा किया जाता है? तो उनचास नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो फुफ्फुसीय रोग विशेषज्ञ यानी जिसको हम बोलते हैं पल्मोनोलॉजिस्ट यहाँ पर, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपका जो है नेक्स्ट, तो पचास नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर कि पशुओं में मुंहपका जो रोग है आपका वो किसके कारण होता है? जो पशुओं में मुंहपका रोग है वो किसके कारण होता है? तो डिफरेंस पचास नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो वायरस के कारण होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे हम इक्यावन नंबर क्वेश्चन पर डियर फ्रेंड्स। तो डियर फ्रेंड्स क्लास अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे डियर फ्रेंड्स। और जो है आप जो है पीडीएफ इसकी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उसे आप ज्वाइन कर लेंगे, पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगा डियर फ्रेंड। तो चलिए यहाँ से इक्यावन नंबर की हम बात करते हैं, मायोपिया या निकट दृष्टि दोष नामक नेत्र रोग को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है? तो इक्यावन नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो अवतल लेंस का हम प्रयोग करते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बावन नंबर क्वेश्चन आपका आता है, पायरिया एक रिक्त संक्रमण है जो मसूड़ों के ऊतकों को प्रभावित करता है और यदि इसे अनु अनुपचारित छोड़ दिया जाए तो इससे दांतों को नुकसान भी हो सकता है। तो डियर फ्रेंड्स बावन नंबर की हम बात करें यहाँ पर, तो जीवाणु जनित आपका संक्रमण होता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन आता है, जीवाणु के कारण मनुष्य और मवेशियों से होने वाली खतरनाक बीमारी को क्या कहा जाता है? खतरनाक बीमारी को क्या कहा जाता है? तो तिरपन नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, एंथ्रेक्स यहाँ पर कहा जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम चौवन नंबर क्वेश्चन पर आपके, रिक्त प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का एक गंभीर प्रकटीकरण है जो कुल कैलोरी अपर्याप्तता के परिणामस्वरूप होता है आपका। तो चौवन नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका सूखा रोग यहाँ पर, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। पचपन नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित नहीं है? जो हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित कौन सा रोग नहीं है इसमें से, तो पचपन नंबर की हम बात करें डिफरेंट, जो सोराइसिस है आपका वो इससे संबंधित नहीं है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ छप्पन नंबर क्वेश्चन आपका आता है, कर्णक्षय टिटेनस नामक स्वास्थ्य समस्या शरीर के किस अंग से संबंधित है? जो टिटेनस है वो किस अंग से संबंधित है? तो छप्पन नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो किससे? कान से, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर बात करेंगे सत्तावन नंबर क्वेश्चन की, यहाँ पर सूक्ष्म जीवी के किस समूह से मलेरिया तथा काला आजार के कारक जीव जो है संबंधित होते हैं? किससे? सूक्ष्म जीवी के किस समूह से आपके जो होते हैं मलेरिया तथा काला आजार के जो है कारक जीव संबंधित होते हैं? तो सत्तावन नंबर की हम बात करें डिफरेंट किससे, तो आप बताएंगे यहाँ पर प्रोटोजोआ, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अट्ठावन नंबर की हम बात करेंगे, रेबीज का मुख्य लक्षण क्या है? रेबीज का मुख्य लक्षण क्या है? तो अट्ठावन नंबर की हम बात करें डिफरेंस, हाइड्रोफोबिया या पानी से डर लगना आपका, वो किसका होता है लक्षण? तो आप बताएंगे रेबीज का, तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और उनसठ नंबर की हम बात करेंगे, पीलिया होने की दशा में कौन सा अंग जो है प्रभावित होता है? अगर किसी को पीलिया हो जाए तो उसका जो है कौन सा अंग जो है प्रभावित होगा? तो उनसठ नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो यकृत होगा, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। साठ नंबर क्वेश्चन आपका आता है, मधुमेह के लक्षण हैं। जो मधुमेह है उसके लक्षण इनमें से कौन से हैं डियर फ्रेंड्स? तो साठ नंबर की हम बात करेंगे तो बार बार जो है पेशाब या असामान्य प्यास लगना, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इकसठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, एड्स के रक्त द्वारा संचारित नहीं हो सकता है। जो एड्स है वो रक्त के द्वारा संचारित नहीं हो सकता है, तो किसके द्वारा? तो यहाँ पर इकसठ नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, तो किसके गले लगाना, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम बासठ नंबर क्वेश्चन पर, हैजा इसके कारण होता है। जो हैजा है वो किसके कारण होता है? तो डिफरेंट बासठ नंबर की हम बात करेंगे तो जीवाणु के कारण होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम तिरसठ नंबर क्वेश्चन पर, प्रदूषित हवा में सांस लेने से होने वाली बीमारी है। जो प्रदूषित हवा है उसमें सांस लेने वाली होने वाली बीमारी क्या है? तो डिफरेंस से यहाँ पर बात करेंगे तो तिरसठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो दमा है आपकी है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ चौंसठ नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, रोग जो संक्रामक नहीं है, कौन सा रोग है इनमें से जो संक्रामक नहीं है? तो चौंसठ नंबर की हम बात करेंगे, जो संक्रामक रोग नहीं है आपको वो है कैंसर। कैंसर कोई संक्रामक रोग नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो जाएगा। पैंसठ नंबर की हम बात करेंगे, हीमोफीलिया एक रिक्त है। हीमोफीलिया है वो एक तरीके से क्या है? तो पैंसठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो जन्मजात रोग है आपका, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। छियासठ नंबर क्वेश्चन आता है आपका, निम्नलिखित में से वायु जनित रोग की पहचान करें। वायु के द्वारा जो उत्पन्न हमारा रोग होता है उसकी आपको पहचान करनी है। तो डियर फ्रेंड सिक्सटी सिक्स नंबर का जो आंसर होगा आपका क्या हो जाएगा? सामान्य जुकाम एवं तपेदिक आपका हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और सड़सठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर डियर फ्रेंड, तो क्वेश्चन नंबर सड़सठ आपसे क्या कहता है, सुनहरा चावल किस रोग के बचाव में सहायक होता है? अगर सुनहरा चावल जो है खाया जाए तो किस रोग के बचाव में सहायक होता है? तो सड़सठ नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, तो जो जीरोप्थेल्मिया होता है उसके उसमें जो है सहायक होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अड़सठ नंबर की हम बात करेंगे, टाइफाइड मियादी बुखार फैलता है। जो टाइफाइड और मियादी बुखार है वो किसके द्वारा फैलता है? तो डियर फ्रेंड्स पानी खाद्य पदार्थों के द्वारा, तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन आपका आता है, फेफड़ों का सफ़ेद कैंसर किसके कारण होता है? जो फेफड़ों का सफ़ेद कैंसर है वो किसके कारण होता है? तो सिक्सटी नाइन नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, एस्बेस्टस के द्वारा कारण होता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सत्तर नंबर की हम बात करेंगे, पेयजल में निम्न में से किसकी अधिकता के कारण कभी ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? किसके कारण जो ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? तो सत्तर नंबर की हम बात करें डिफरेंस नाइट्रेट के कारण, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है, बेरी बेरी खुराक में किसकी कमी की वजह से होता है? तो डियर फ्रेंड जो बेरी बेरी रोग है किस विटामिन की कमी से होता है? तो इकहत्तर नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, तो विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और बहत्तर नंबर की हम बात करेंगे, वर्णांधता का दूसरा नाम क्या है? जो वर्णांधता है हमारा उसका दूसरा नाम आपका क्या है? ब्लाइंडनेस का, तो डिफरेंस यहाँ पर बहत्तर नंबर का जो आंसर होगा आपका क्या हो जाएगा? डोल्टन प्रभाव होते हैं, डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है आपका, पोलियो की दवा का आविष्कार जो है किसने किया था? तो डियर फ्रेंड्स जो पोलियो की दवा का आविष्कार किया था वो किसके द्वारा किया गया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जोनास सॉल्क के द्वारा। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम चौहत्तर नंबर क्वेश्चन पर। रिकेट्स बीमारी किसके अभाव में होती है? जो रिकेट्स बीमारी है वो किसके अभाव में हमारी होती है? तो यहाँ पर चौहत्तर नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स तो विटामिन डी की कमी के कारण होती है। बहुत ही आसान क्वेश्चन। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपका सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा वायु जनित रोग है? इनमें से कौन सा रोग है जो वायु के द्वारा फैलता है? तो यहाँ पर पचहत्तर नंबर की हम बात करें तो खसरा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। आते हैं यहाँ पर सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन पर, फाउल कॉलरा रिक्त द्वारा फैलता है। जो फाउल कॉलरा है वो किसके द्वारा फैलता है? तो सेवेंटी सिक्स नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, पास्चुरेला मल्टीसिडा के द्वारा फैलता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है, निपाह विषाणु मनुष्यों में रिक्त द्वारा फैलता है। जो निपाह विषाणु आपका वो मनुष्यों में किसके द्वारा फैलता है? तो सतहत्तर नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो किसके द्वारा? सुअर के द्वारा फैलता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग दूषित जल पीने से होता है? कौन सा रोग है जो दूषित जल पीने से होता है? और ये जो क्वेश्चन है SSC cgl प्री 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो 78 नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? हैजा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करेंगे 79 नंबर क्वेश्चन की, एंजाइम लिक्विड इम्यूनोसॉर्बेंट परख यानी एलिसा एक ऐसी तकनीक है जिसका उपयोग निम्नलिखित में से किस बीमारी का पता लगाने के लिए किया जाता है डिफरेंट, तो किसके, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा 79 नंबर का डिफरेंस, तो किसका? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम का पता लगाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं डिफरेंस, एलिसा टेस्ट का करते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। 80 नंबर क्वेश्चन आता है, कुष्ठ रोग रिक्त जीवाणु के कारण होता है। जो कुष्ठ रोग है हमारा वो कौन से जीवाणु के कारण होता है? तो डियर फ्रेंड्स 80 नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, माइकोबैक्टीरियम लेप्राई के द्वारा होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इक्यासी नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा जल स्वच्छता संबंधी रोग नहीं है? जल स्वच्छता संबंधी रोग कौन सा नहीं है? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ इक्यासी नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डायबिटीज यहाँ पर, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और 82 नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे, ट्रकोमा एक रोकथाम योग्य रोग है जो साफ सफाई तथा स्वच्छता न होने के कारण होता है और यह रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? तो डियर फ्रेंड्स आसान सा क्वेश्चन, जो ट्रैकोमा आपका होता है वो किस अंग को प्रभावित करता है? तो डियर फ्रेंड्स आँख को, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और बात करेंगे यहाँ पर हम तिरासी नंबर क्वेश्चन की, डाउन सिंड्रोम रिक्त है जो बौद्धिक कठिनाइयों और शारीरिक स्वास्थ्य विकास में देरी और दिव्यांगता का कारण बनता है। किसका? दिव्यांगता का कारण बनता है। तो 83 नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर क्या हो जाएगा? अनुवांशिक रोग, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 84 नंबर की हम बात करेंगे, निम्न में से कौन सा रोग जो है हेलिकोबैक्टर पाइरोली के कारण होता है? हेलिकोबैक्टर पाइरोली के द्वारा इनमें से कौन सा रोग होता है? तो 84 नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो जठर शोथ आपका होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे पिचासी नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सी वेक्टर वाहक जनित बीमारी है? वेक्टर वाहक जनित बीमारी कौन सी है? इनमें से चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। S S C C H S L tier one दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था। तो 85 नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंट, तो क्या मलेरिया यहाँ पर, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 86 नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक विषाणु जनित रोग नहीं है? इनमें से कौन सा है जो विषाणु जनित रोग नहीं है? तो 86 नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो कुष्ठ रोग यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 87 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा रोग जो है आंख की ऑप्टिक तंत्रिका को क्षति पहुंचाता है तथा दृष्टि हानि और अंधेपन का कारण बनता है और जो आंखों के अंदर सामान्य द्रव दाब को धीरे धीरे बढ़ने से होता है? तो कौन सा हो जाएगा डिफरेंट? 87 का आंसर, तो डिफरेंस हो जाएगा ग्लूकोमा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो जाएगा। 88 नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक संक्रामक रोग है? कौन सा है जो कि एक संक्रामक रोग है? तो 88 नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो संक्रामक रोग जो हो जाएगा आपका वो खसरा हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 89 नंबर की हम बात करेंगे, निम्न में से कौन एक जल जनित रोग नहीं है? इनमें से कौन सा है जो एक जल जनित रोग नहीं है? तो 89 नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो कंठमाला हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। नब्बे नंबर की हम बात करेंगे, मधुमेह एक ऐसी स्थिति है जिसमें किसी व्यक्ति के रक्त में रक्त का स्तर जो है बेहद ऊंचा हो जाता है। तो डिफरेंस जो ब्लड में हमारा होता है वो किसका स्तर जो है बेहद ऊंचा हो जाता है? तो 90 नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो ग्लूकोज की मात्रा जो है हमारी ब्लड में बढ़ जाती है, इसलिए जो हमारा मधुमेह रोग होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 91 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा रोग जो है विषाणु के कारण होता है? विषाणु के यानी वायरस के कारण इनमें से कौन सा रोग होता है? और S S C M T S दो हज़ार उन्नीस में पूछे हुए क्वेश्चन है। तो 91 नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा आपका? जो विषाणु से होता है वो रोबेला होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम 92 नंबर क्वेश्चन पर, रोटा वायरस टीके का प्रयोग किस रोग से बचने के लिए किया जाता है? जो रोटा वायरस है इसका प्रयोग जो है किस वायरस यानी किस रोग से बचने के लिए किया जाता है? तो डिफरेंस किससे? डायरिया से बचने के लिए, तो ऑप्शन नंबर बी है सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर हम तिरानवे नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण जो है पेलाग्रा रोग होता है? किसकी कमी के कारण जो हमारा पेलाग्रा रोग होता है? तो 93 नंबर की हम बात करें डिफरेंस, नियासिन की कमी से हमारा पेलाग्रा रोग होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 94 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस बीमारी के नाम का अर्थ है evil influence of stars? Evil influence of stars जो है किस बीमारी के नाम का अर्थ है? तो यहाँ पर हम बात करें डियर फ्रेंड्स चौरानवे नंबर क्वेश्चन की, तो कौन सा हो जाएगा? इन्फ्लुएंजा। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पचानवे नंबर क्वेश्चन आता है, हानिकारक एनीमिया विटामिन रक्त की कमी के कारण होता है। जो एनीमिया है वो कौन सी विटामिन की कमी के कारण होता है? और अभी ये क्वेश्चन डियर फ्रेंड्स मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 96 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से किसे विडाल परीक्षण से पता ला जा पता जो है लगाया जा सकता है? हम विडाल परीक्षण से किसका पता लगाते हैं? तो डियर फ्रेंड्स टाइफाइड बुखार का, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ सत्तानवे नंबर क्वेश्चन आता है, हेमोफोबिया का डर है। जो हेमोफोबिया है वो किसका डर है डियर फ्रेंड? तो होमोफोबिया किसके लिए होता है? तो 97 नंबर की हम बात करेंगे तो रक्त के लिए बोलते हैं हेमोफोबिया, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। 98 नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से आंखों के किस दोष को जो लेजी आई के नाम से जाना जाता है? लेजी आई के नाम से जो जाना जाता है। तो 98 नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? तो एम बायोलोपिया हो जाएगा यहाँ पर, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर आपका निन्यानवे नंबर क्वेश्चन पर, थायमिन की कमी से क्या परिणाम होते हैं? जो थायमिन की कमी है उससे क्या परिणाम आपके होते हैं? तो 99 नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो बेरी बेरी रोग होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 100 नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे, ल्यूकेमिया एक प्रकार का असामान्य रक्त है। जो ल्यूकेमिया है वो एक प्रकार का डिफरेंस क्या है? तो 100 नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर हो जाएगा श्वेत रक्त कणिकाओं की में कमी आपकी हो जाती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स क्लास अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। डियर फ्रेंड्स हमारे लिए सपोर्ट कीजिए, आपकी सपोर्ट की जो है हमें बहुत ही इंपॉर्टेंस है, बहुत ही आवश्यकता आपको है, तो सपोर्ट जरूर करेंगे डियर फ्रेंड्स। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्लास को लाइक जरूर करेंगे। और इसी के साथ 101 नंबर क्वेश्चन पर हम आते हैं, अवसाद एक रिक्त विकार है। जो अवसाद है वो रिक्त विकार है किसका? तो डियर फ्रेंड्स 101 नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मनोदशा विकार है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे 102 नंबर की, एएमआर तब होता है जब बैक्टीरिया, वायरस, कवक और परजीवी समय के साथ बदलते हैं और दवाओं का जवाब नहीं देते हैं, जिसमें संक्रमण का इलाज जो है करना मुश्किल हो जाता है और बीमारी फैलने, गंभीर बीमारी, मृत्यु का खतरा बढ़ जाता है। तो एएमआर का जो है फुल फॉर्म आपसे पूछिए डिफरेंट, तो एएमआर की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? तो डिफरेंस यहाँ पर एएमआर की जो फुल फॉर्म होगी आपकी क्या हो जाएगी यहाँ पर? एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। क्या? एंटी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस आपका हो जाएगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 103 नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, ट्रैकोमा एक रोकथाम योग्य बीमारी है जो खराब स्वच्छता और स्वच्छता के परिणामस्वरूप होती है। ये निम्नलिखित में से किस शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? तो डियर फ्रेंड्स नेत्र को प्रभावित करती है, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा।
104 नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर डाउन सिंड्रोम रिक्त है जो सीखने की कठिनाइयों और शारीरिक स्वास्थ्य विकास में देरी और दिव्यांगता का कारण बनता है। तो डिफरेंस से किसका रोग है जो डाउन सिंड्रोम है? तो 104 नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो अनुवांशिक रोग आपका होता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 105 नंबर की हम बात करेंगे विटामिन रिक्त की कमी से पेलाग्रा होता है। कौन सी विटामिन है जिसकी कमी से जो है पेलाग्रा रोग होता है? तो 105 नंबर की हम बात करें डिफरेंस विटामिन बी थ्री की कमी से, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। 106 नंबर की हम बात करेंगे निम्न में से कौन सा प्रेरक कारक काला आजार रोग का कारण बनता है? काला आजार रोग का जो है कारण बनता है, तो 106 नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो प्रोटोजोआ, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 107 नंबर क्वेश्चन आता है पेप्टिक अल्सर के लिए कौन सा जीवाणु जो है जिम्मेदार है? जो पेप्टिक अल्सर है उसके लिए कौन सा जीवाणु जो है जिम्मेदार है? तो 107 नंबर की हम बात करेंगे हेलिकोबैक्टर पाइलोरी आपका हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 108 नंबर की हम बात करेंगे बहु औषधि चिकित्सा किसके संक्रमण के लिए है आपकी? जो बहु औषधि चिकित्सा है वो किसके संक्रमण के लिए है? तो 108 नंबर की हम बात करें डिफरेंट कोड के लिए है आपका, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 109 नंबर क्वेश्चन आपका आता है अस्पताल में निम्न में से किस विभाग में कैथ लैब होती है? अस्पताल में कौन सा विभाग है जिसके अंदर कैथ लैब होती है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा डिफरेंस यहाँ पर कार्डियोलॉजी विभाग, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 110 नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिला में बहुत कम होता है? तो कौन सा तो डिफरेंस 110 नंबर की हम बात करेंगे तो वर्णांधता यानी जिसे कलर ब्लाइंडनेस हम बोलते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम नेक्स्ट, तो डियर फ्रेंड्स अब आते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पर जिसका नाम है डियर फ्रेंड्स पादप जगत, और चैप्टर नंबर टेंथ आपका है। तो डियर फ्रेंड्स क्लास को लाइक जरूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और डियर फ्रेंड्स अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करेंगे। तो इसी के साथ बढ़ते हैं हम इस चैप्टर के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को जो है रिवाइज करते हैं। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर फर्स्ट नंबर का जो आंसर आएगा यहाँ पर अंकुरण के दौरान जल्दी पुष्पन की प्रक्रिया को प्रकृत प्रेरित करने के लिए बीज के द्रुत शीतन उपचार की प्रक्रिया को कौन सी प्रक्रिया कहा जाता है? तो फर्स्ट नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स यहाँ पर बीज प्रशीतन आपका कहलाता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। लाइकेन प्रकार के संबंध का एक उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर टू कहता है कि जो लाइकेन है रिक्त प्रकार के संबंध का एक उदाहरण है। तो सेकंड नंबर की हम बात करें यहाँ पर सह सहरूपकारिता आपका यानी म्यूचुअलिज्म आपका होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और थ्री नंबर की हम बात करेंगे कैक्टस किस प्रकार के पौधे का एक उदाहरण है? जो कैक्टस है वह किस प्रकार के पौधे का एक उदाहरण है? तो डिफरेंट थर्ड नंबर की हम बात करें डिफरेंस तो आपको क्या हो जाएगा गिरददार पादप आपका हो जाएगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर हम चार नंबर की निम्नलिखित में से किसे नील हरित शैवाल के रूप में भी जाना जाता है? इनमें से चार ऑप्शन है किन में जो है हम नील हरित शैवाल शैवाल के रूप में जो है हम जानते हैं। तो फोर्थ नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा? साइनोबैक्टीरिया। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पाँच नंबर की हम बात करेंगे, पौधों में पानी के परिवहन के लिए संवहनी ऊतक को रिक्त कहा जाता है। जो संवहनी ऊतक हो उसको क्या कहा जाता है? तो डिफरेंस पाँच नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जाइलम। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम छः नंबर क्वेश्चन पर, कोनेन सिनकोना पादप के किस भाग से प्राकृतिक रूप से पाई जाती है? जो सिनकोना और कोनेन है आपका, तो कहाँ से? बहुत ही आसान क्वेश्चन, तो डिफरेंस छाल से हमें प्राप्त होती है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सात नंबर की हम बात करेंगे, पेड़ पौधों में निषेचन के बाद अंडाशय जो परिवर्तन है रिक्त होता है, तो डिफरेंस कहाँ पर होता है? तो सात नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? फल में आपका होता है, तो डिफरेंस बी डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आठ नंबर की हम बात करेंगे, पुष्प के किस हिस्से में पराग का उत्पादन होता है? पुष्प का ऐसा कौन सा हिस्सा होता है जिसमें पराग का उत्पादन होता है? तो आठ नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस, तो पराग कोश के अंदर, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नाइन्थ नंबर की हम बात करेंगे, जल चक्र के दौरान पौधों का कौन सा भाग जो है बाष्पोत्सर्जन करता है आपका? तो कौन सा जो है बाष्पोत्सर्जन करता है? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन डिफरेंस यहाँ पर पत्ती करती है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, विज्ञान की वह शाखा जो किसी पौधे के जीवन चक्र समष्टि समाविष्ट सभी आवधिक घटनाओं के अनुक्रम से संबंधित है, जो कि फसल की वानस्पतिक और प्रजनन विकास की अवधि पर मौसम की गतिशीलता को समझने में सहायक करती है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो दस नंबर की हम बात करें डियर स्टूडेंट, उसे कहते हैं हम घटना विज्ञान फिनोलॉजी। तो यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से किसमें जल का संवहन करने के लिए विशिष्ट ऊतक नहीं पाए जाते? जल का संवहन करने के लिए विशिष्ट ऊतक नहीं पाए जाते तो किसमें? तो इलेवेंथ नंबर की हम बात करें डिफरेंस फ्यूनेरिया में, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बारह नंबर की हम बात करेंगे, पादप के निम्नलिखित भागों में से कौन सा भाग जो है धनात्मक गुरुत्वानुवर्तन दर्शाता है? तो डियर फ्रेंड्स कौन दर्शाता है? तो बारह नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, तो जड़ दर्शाती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन आपका आता है, पंक्तियों के पत्तियों के रंध्रों में जलवाष्प के रूप में जल अणुओं का बाष्पीकरण जो है रिक्त कहलाता है आपका, तो क्या कहलाता है? तो थर्टी नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो बाष्पोत बाष्पोत्सर्जन आपका कहलाता है, तो यहाँ पर कौन सा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ चौदह नंबर क्वेश्चन आता है, भारत में फाइकस रिलीजियोसा को रिक्त वृक्ष के नाम से सामान्य तौर पर जाना जाता है। तो डिफरेंस चौदह नंबर की हम बात करें डिफरेंस बबूल के नाम से हम जानते हैं, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा।
फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन आपका आता है, अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार जिसमें जड़ों, तनों, पत्तियों और कलिकाओं से नए पौधे उत्पन्न होते हैं, वह रिक्त कहलाता है। तो वह जो है रिक्त कहलाता है। तो पचपन जो सॉरी पंद्रह नंबर की हम बात करें डिफरेंस है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा वनस्पति प्रजनन। यहाँ पर वानस्पतिक प्रजनन आपका हो जाएगा option number A. Sixteen number की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी जड़ी बूटी तने से उगती है? कौन सी जड़ी बूटी है जो तने से उगती है? तो सिक्सटीन नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो पुदीना हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से क्या पुष्प का नर जननांग नहीं है? इनमें से कौन है जो पुलिस जो सॉरी पुरुष का नर जननांग नहीं है? परागकोश, परागकण, तंतु या फिर आपका बाह्यदल। तो डिफरेंस कौन सा हो जाएगा? सेवनटीन नंबर का आंसर बाह्यदल जो है आपका नर जननांग नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही हो जाएगा। एट्टीन नंबर की हम बात करेंगे, जाइलम एवं फ्लोएम रिक्त हैं। जो जाइलम है फ्लोएम है वो रिक्त है एक तरीके से। तो एट्टीन नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो कौन सा हो जाएगा? संवहनी है आपका, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस, रेगिस्तान के पौधों में जल हानि की दर इसकी उपस्थिति के कारण कम हो जाती है। किसकी उपस्थिति के कारण कम हो जाती है? तो डिफरेंस नाइनटीन नंबर की हम बात करेंगे, क्यूटिकल के कारण हो जाती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बीस नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन कीड़ों से प्राप्त नहीं होता है? कीड़ों से जो है प्राप्त क्या नहीं होता है? तो बीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा आपका मोती, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इक्कीस नंबर की हम बात करेंगे, एक पुष्प जिसमें नर तथा मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं रिक्त कहलाते हैं। एक पुष्प है जिसमें नर और मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं, तो क्या कहलाते हैं? तो इक्कीस नंबर की हम बात करेंगे तो उभयलिंगी हम पुष्पों से हम कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर यह सही हो जाएगा। बाईस नंबर की हम बात करेंगे, फलों के रस में मिलाए जाने वाले खमीर में होने वाले अवायवीय शोषण में शर्करा जो है किस रासायनिक पदार्थ में बदल जाता है? किस रासायनिक पदार्थ में जो है बदल जाता है? तो बाईस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा? एल्कोहल में बदल जाता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन आता है, नरम तने वाले पौधे को कहा जाता है। जो नरम तने वाले पौधे होते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो तेईस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंट, उन्हें साख हम कहते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौबीस नंबर की हम बात करेंगे, एलजी शैवाल क्रिप्टोगैम किस अनुभाग से संबंधित हैं? तो जो शैवाल हैं किस भाग से संबंधित हैं? तो चौबीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो किससे? थैलोफाइटा से, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। पच्चीस नंबर की हम बात करेंगे, मनुष्य में श्वसन तंत्र की तुलना में पौधे के किस भाग से की जा सकती है? तो डिफरेंट किस भाग से? तो पच्चीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस रंध्र से, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा।
छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, द्विगुणित स्पोरोफाइटिक चरण के साथ अगुणित गैमेटोफाइटिक चरण के परिवर्तन को नीचे दिए गए जीवों में से किन दो में नहीं देखा जा सकता है? तो यहाँ पर जीव दिए फ्यूनेरिया, स्पाइरोगायरा, पेट्रस, क्लेमाइडोमोनास, मोनास एडिंटम आपका हो जाएगा। तो कौन से दो हैं जिसमें ये नहीं देखा जा सकता है? तो 26 नंबर की हम बात करें यहाँ पर स्पाइरोगायरा और आपका क्लेमिडोमोनास आपका हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 27 नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर एक पादप कोशिका में हरित लवक का अभाव होता है, इसमें इससे जो है निम्न में से कौन सा कार्य प्रभावित होगा आपका? एक पादप कोशिका है जिसमें हरित लवक का अभाव होता है और इसमें जो है क्या होगा कि कौन सा कार्य जो है प्रभावित होगा? तो सत्ताईस नंबर की हम बात करेंगे तो भोजन का उत्पादन जो है प्रभावित होगा, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर प्रकाश की ओर प्रवाह की गति होती है, जो प्रकाश होता है उसकी ओर प्रवाह की गति होती है कैसी? तो अट्ठाईस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स तो प्रकाशानुवर्तन के तरह होती है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन आता है, ड्रायोप्टेरिस के जीवन चक्र में निम्नलिखित में चरणों का सही क्रम किया है। तो यहाँ उनतीस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड तो सबसे पहला क्या आएगा? बीजाणु उद्भिद, बीजाणु दहनी, बीजाणु प्रोथेलस सॉरी प्रोथेलस, युग्मक और युग्मनज। यहाँ पर तो ऑप्शन नंबर यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपके तीस नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा घटक जो है फ्लोएम से संबंधित नहीं है? फ्लोएम से संबंधित कौन सा घटक नहीं है? तो राइट आंसर यहाँ पर थर्टी नंबर का क्या होगा यहाँ पर डियर फ्रेंड्स, ट्रैकिड आपका हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इकतीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, पौधा जिसमें गुणसूत्र के बहुसमुच्चय होते हैं उसे रिक्त कहा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो डियर फ्रेंड्स उसे बहुगुणित कहा जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर हम बत्तीस नंबर क्वेश्चन की, उस पौधे को पहचानिए जो रेशा उत्पन्न नहीं करता है। कौन सा पौधा है जो रेशा उत्पन्न नहीं करता है? तो बत्तीस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स ताड़ आपका, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तैंतीस नंबर आता है, मिर्च की जो है तीक्ष्णता का कारण क्या है? जो मिर्च का चटपटा होता है वो किसके कारण होता है? तथा आपका जो होता है कैप्सेसिन, कैप्सेनिन जो होता है उसकी उपस्थिति के कारण होता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, निम्न में से कौन आयोडीन तथा पोटेशियम का प्रचुर स्रोत है? आयोडीन और पोटेशियम का प्रचुर स्रोत जो है कौन सा है? तो चौंतीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर तो केल्प हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और पैंतीस नंबर की हम बात करेंगे, केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले कोशिकांग का नाम बताइए। पादप कोशिका में पाए जाने वाला एक कोशिकांग का नाम बताइए। तो पैंतीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा डिफरेंस यहाँ पर लवक, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम छत्तीस नंबर क्वेश्चन पर। जब हम नाशपाती चबाते हैं तो हमें कुरकुरी और दानेदार अनुभूति होती है, ये किसके कारण होती है? तो डियर फ्रेंड छत्तीस नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्रस्तर कोशिकाओं या दृढ़ कोशिकाओं की उपस्थिति उनमें होती है, इसलिए जो हमारी नाशपाती है वो एक तरीके से कुरकुरी और दाने का अनुभूति होती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से पुष्प का कौन सा भाग है एक प्रजनन अंग नहीं है? पुष्प का प्रजनन अंग नहीं है। तो सैंतीस नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेपल आपका, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अड़तीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, ब्रूड मोल्ड राइजोपस में जनन होता है। राइजोपस में जो है जनन होता है वो किसके द्वारा होता है? तो अड़तीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, बीजाणु गठन के द्वारा होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उनतालीस नंबर क्वेश्चन आता है, रिक्त के सदस्य को सामान्यतः हरी शैवाल कहते हैं। किसके सदस्य को जो है सामान्यतः हम हरी शैवाल कहते हैं? तो उनतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो क्लोरोफाइसी के, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चालीस नंबर की हम बात करेंगे, निम्न में कौन सा एक कूट फल है? निम्न में से कौन सा है जो कि एक कूट फल है? तो चालीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेब, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। इकतालीस नंबर की हम बात करेंगे, कीटभक्षी पादप का उदाहरण है। कीटभक्षी पादप का जो उदाहरण है वो क्या है इनमें से? तो डिफरेंस नेफेंथिस हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर बयालीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ, हवा में परागकण को क्या कहते हैं? हवा में जो परागकण होता है उसको क्या कहते हैं? तो बयालीस नंबर की हम बात करेंगे वो बहुत ही आसान, उसको वायु परागण हम कहते हैं, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ तैंतालीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो तैंतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस फंगस जो है स्वपोषी नहीं होते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम चवालीस नंबर क्वेश्चन पर, मूल द्वारा वानस्पतिक प्रवर्धन इसमें होता है। मूल के द्वारा जो वानस्पतिक प्रवर्धन है वो किसमें होता है? तो चवालीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो पोटैटो में होता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आता है, कौन सा उद्भिद दूसरे वृक्षों की टहनियों पर वृद्धि करता है? कौन सा उद्भिद होता है? तो राइट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, पैंतालीस नंबर का डिफरेंस ऑर्किड आपका होता है, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, पुष्प में द्विनिषेचन के पश्चात गुणसूत्र की संख्या रिक्त होती है। द्विनिषेचन के पश्चात जो गुणसूत्र की संख्या होती है वो रिक्त होती है, तो छियालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर तेईस गुण, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
सैंतालीस नंबर की हम बात करेंगे, प्याजों के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज में जो है निष्कासित करते हैं, तो कौन सा अम्ल जो है आपका निकलता है जिसकी वजह से आंसू आते हैं? तो सैंतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर सल्फोनिक अम्ल के कारण, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लिंगी पुष्प का उदाहरण है? एक लिंगी पुष्प का उदाहरण है, तो डिफरेंस यहाँ पर अड़तालीस नंबर की हम बात करेंगे तो हो जाएगा पपीता, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उनचास नंबर क्वेश्चन आता है, पादपों की उत्पादकता और वितरण भारी रूप से रिक्त पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? तो उनचास नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर जल पर, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ पचास नंबर क्वेश्चन आपका आता है, दोहरा निषेचन किन पौधों का नियम है? जो दोहरा निषेचन है वो किन पौधों का नियम है? तो राइट आंसर यहाँ पर फिफ्टी नंबर का क्या हो जाएगा डियर फ्रेंड्स, एंजियोस्पर्मस का, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा डियर फ्रेंड्स। क्लास अगर पसंद आए तो लाइक जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे डियर फ्रेंड्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास आपके लिए प्रोवाइड की जा रही है। तो इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम इक्यावन नंबर क्वेश्चन पर डियर फ्रेंड्स, कैंथ्रोफिली क्या है? कैंथ्रोफिली क्या है? तो डियर फ्रेंड्स भृंग द्वारा परागण होती है कैंथ्रोफिली, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। बावन नंबर क्वेश्चन आपका आता है, प्रोटोप्लास्ट और साइटोप्लास्ट के संलयन से कौन सा साइटोप्लाज्मिक हाइब्रिड उत्पन्न होता है? तो बावन नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो क्या उत्पन्न होता है? साइब्रिड, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। तिरपन नंबर की हम बात करेंगे, बर्नालाइजेशन का स्थल क्या है? जो बर्नालाइजेशन है आपका, इसका स्थल क्या है? तो चार ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, तो क्या ऑप्शन हो जाएगा? एपिकल बड आपका हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौवन नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, पौधे का संख्यात्मक वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? पौधों का जो संख्यात्मक वर्गीकरण है निम्नलिखित में से किस पर आधारित आपका होता है? तो चौवन नंबर की हम बात करेंगे, दिखने योग्य सभी विशेषताओं पर आधारित, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ पचपन नंबर क्वेश्चन आता है, हाइड्रोफाइटस में पाए जाने वाले विशेषीकृत रिक्त यूमेटोफोर्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं यूमेटोफोर्स? तो पचपन नंबर की हम बात करें डिफरेंस मूल कहलाते हैं, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। छप्पन नंबर की हम बात करेंगे, ओक के पेड़ के दृढ़ फल नट को क्या कहा जाता है? तो डिफरेंस क्या कहते हैं हम दृढ़ फल को? तो यहाँ छप्पन नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो राइट आंसर हो जाएगा आपको क्या, बलूत का आपका जो है फल कहते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सत्तावन नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा फूल जो है एक भाग नहीं है? फूल का इनमें से कौन सा भाग नहीं है? तो सत्तावन नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंट, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पर्णवृंत आपका नहीं है, बायदल हो जाएगा, पुंकेसर हो जाएगा और स्त्री केसर हो जाएगा, लेकिन पर्णवृंत नहीं है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और अड़तालीस नंबर की हम बात करेंगे, कैमेलिया साइनेसिस से रिक्त चाय पैदा करने वाला एक पौधा है। जो कैमेलिया साइनेसिस है रिक्त द्वारा चाय पैदा करने वाला एक पौधा है, तो अट्ठावन नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, चाय आपका हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा।
उनसठ नंबर की हम बात करेंगे पादप शरीर संरचना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी रेशों की एक विशेषता है? तो यहाँ पर चार विशेषता दी गई है, तो राइट विशेषता आपको बतानी है। तो सिक्सटी नाइन नंबर की हम बात करेंगे तो इसमें केवल मोटी मोटी गुठलियाँ होती हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम साठ नंबर क्वेश्चन पर। हाइपनिया इंडिका और हाइपनिया बुलेटा किस प्रकार हैं आपके? तो किस प्रकार हैं? तो सिक्सटी नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर तो लाल समुद्री शैवाल आपके होते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इकसठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा एक कीट जो है भक्षी पौधा है? कीट भक्षी पौधा इनमें से कौन सा है? और सीजीएल प्री दो हज़ार बाईस का ये क्वेश्चन है। तो इकसठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर तो क्या हो जाएगा? ड्रोसेरा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बासठ नंबर की हम बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सी मूल शीर्ष विभज्योतक के बीच की परत है जो बल्कित कॉर्टेक्स को जन्म देती है? कॉर्टेक्स को जो है जन्म देती है। तो बासठ नंबर की हम बात करें difference cerebrum is the right answer, D option बिल्कुल सही हो जाएगा। तिरसठ नंबर की हम बात करेंगे प्याज में लाल रंग जो है निम्नलिखित में से किस वर्णक के कारण होता है? किस वर्णक के कारण जो प्याज में लाल रंग होता है वो पाया जाता है? तो तिरसठ नंबर की हम बात करेंगे एंथ्रोसाइनिन के कारण, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौंसठ नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, पत्तियों की सतह पर मौजूद सूक्ष्म छिद्रों को निम्न रूप में जाना जाता है। तो चौंसठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर तो क्या हो जाएगा? रंध्र स्टोमेटा आपका, तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। पैंसठ नंबर की हम बात करेंगे अमरवेल इनमें से किसका एक उदाहरण है? जो अमरवेल है इनमें से किसका उदाहरण है? तो पैंसठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस परजीवी पैरासाइट का उदाहरण है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। छियासठ नंबर आता है पुष्प के अंतरतम सबसे भीतरी भाग को कहा जाता है। जो अंतरतम सबसे भीतरी भाग होता है पुष्प का, पुष्प का उसे क्या कहा जाता है? तो डिफरेंट इस तरीके से कहा जाता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सड़सठ नंबर की हम बात करेंगे आम का पेड़ निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है? जो आम का पेड़ है वो निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो सड़सठ नंबर की हम बात करेंगे स्वपोषी ऑटोट्रॉफ का उदाहरण है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अड़सठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर उस ऊतक का नाम बताइए जो एक पौधे के विभिन्न भागों में भोजन पहुंचाता है। कौन सा ऊतक होता है जो पौधे के विभिन्न भागों में आपका भोजन पहुंचाता है? तो अड़सठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस फ्लोएम आपका होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, तो डिफरेंस निम्नलिखित में से कौन से पौधे की जड़ जो प्रणाली है मुख्य कार्यों में शामिल नहीं है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं जो कि मुख्य कार्य में शामिल नहीं है। तो सेवेंटी नाइन नंबर की हम बात करेंगे पौधे के हिस्सों का भोजन की आपूर्ति यहाँ पर, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन आपका आता है निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन विकास को नियंत्रित करता है जिसमें विशेष रूप से तनों में कोशिका वृद्धि को उत्तेजित करके? तो सेवेंटी नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो कौन सा होता है? ऑक्सिन, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा।
इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी पत्ती का भाग है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है पत्ती का भाग है? तो सेवेंटी वन नंबर की हम बात करेंगे, वृंत जो होता है आपका पत्ती का भाग होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है, मादा पुष्प के किस भाग में जो है निषेचन होता है? जो मादा पुष्प का भाग होता है वो किसमें जो है किसमें निषेचन होता है? तो बहत्तर नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो अंडाशय में, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। तिहत्तर नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, निम्न में से कौन से बेपुष्पहीन पौधे हैं जो शंकु फल और बीज उत्पादित करते हैं और जिनमें बीज अंडाशय के भीतर नहीं होते हैं? बीज जो है अंडाशय के भीतर नहीं होते हैं। तो सेवेंटी थ्री नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो अनावृत बीजी हम उनको कहते हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौहत्तर नंबर की हम बात करेंगे, हाइड्रा में किस प्रकार का जो है प्रजनन होता है? जो हाइड्रा है उसमें किस प्रकार का प्रजनन होता है? तो सेवेंटी फोर नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो हाइड्रा में मुकुलन आपका पाया जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सेवेंटी फाइव नंबर आता है, निम्नलिखित में से कौन सा फूल का एक नर हिस्सा है? कौन सा जो है फूल का एक नर हिस्सा है? तो यहाँ पर पचहत्तर नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा? स्टेमेन, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। छिहत्तर नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर टेरोफाइट कैसे प्रजनन करते हैं? जो टेरोफाइट हैं वो कैसे प्रजनन करते हैं? तो सेवेंटी सिक्स नंबर की हम बात करें डिफरेंस बीजाणुओं की मदद से, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका आता है, बिना निषेचन के फल का विकास रिक्त कहलाता है। बिना निषेचन के फल का जो विकास होता है वो क्या कहलाता है? तो सेवेंटी सेवन नंबर की हम बात करेंगे, पार्थेनोकॉर्पी आपका कहा जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और अठहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका आता है, फूल के बीच में मौजूद पीली डस्ट को क्या कहा जाता है? जो पीली डस्ट होती है फूल के मध्य में उसे क्या कहा जाता है? तो डिफरेंस उसे पराग कहा जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन आता है, पुष्प का कौन सा भाग जो है स्त्री के सिर के शीर्ष पर चिपचिपी सतह या पराग को फंसाकर रखता है? तो कौन सा सिर आपका होता है या भाग होता है? तो सेवेंटी नाइन नंबर की हम बात करें डिफरेंस बढ़ती का अगर आपका होता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और एट्टी नंबर की हम बात करेंगे, निम्न में से किस फूल को वानस्पतिक नाम जो है डायनेथस कहते हैं आपका डिफरेंस? तो वानस्पतिक नाम जिसका डायनेथस है वो क्या है? तो एट्टी नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा कार्नेशन, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ सात नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर डिफरेंस जो है एक सौ सात नंबर की हम बात करेंगे, अस्सी से डिफरेंस एक सौ सात नंबर पर जो क्वेश्चन पहुँचते हैं, तो डिफरेंस यहाँ पर कुछ क्वेश्चन जो है यहाँ पर मिसप्रिंट हुए हैं, तो डिफरेंस राइट आंसर यहाँ पर एक सौ सात नंबर, सॉरी ठीक है ठीक है डिफरेंस यहाँ पर तो एक सौ सात नहीं, यहाँ पर इक्यासी नंबर का जो आंसर आएगा क्या होगा डिफरेंस, तो यहाँ पर नंबरिंग गलत हो गई है। तो लौंग पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होते हैं? जो लौंग जो है पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होती हैं, जो लौंग हमारी होती हैं, तो वो इक्यासी नंबर की हम बात करें डिफरेंस शुष्क पुष्प कली से यहाँ पर, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बयासी नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा जो है ब्रायोफाइट है? इनमें से कौन सा पौधा है जो ब्रायोफाइट है? तो एट्टी टू की हम बात करेंगे तो एल्गी हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ तिरासी नंबर क्वेश्चन आता है, अमीबा का संबंध निम्नलिखित में से किस समूह से है? बहुत ही आसान क्वेश्चन, जो अमीबा का संबंध है वो किससे है? कवक से, तो बी ऑप्शन यहाँ पर किससे हो जाएगा? सही हो जाएगा। तिरासी नंबर का ऑप्शन नंबर यहाँ पर डिफरेंस गलत हो जाएगा आपका, जो कवक नहीं होगा, अमीबा जो है प्रोटिस्टा से होगा आपका, किससे? प्रोटिस्टा, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही हो जाएगा। 84 नंबर की हम बात करेंगे, क्रिप्टोगेम क्या है? जो क्रिप्टोगेम है वो क्या है? तो डिफरेंस राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार ऑप्शन से, जो क्रिप्टोगेम है आपको वो आवृत बीज वाले पौधे, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो जाएगा। अट्ठावन नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, जिन पौधे के पृथक बनावट रूप नहीं होते हैं उन्हें रिक्त कहा जाता है। जिन पौधे के पृथक बनावट रूप नहीं होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? तो 85 नंबर की हम बात करें डिफरेंस, उसको कहते हैं थैलोफाइटा, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही हो जाएगा। 86 नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन ब्रायोफाइटा का उदाहरण नहीं है? ब्रायोफाइटा का इनमें से कौन सा उदाहरण नहीं है? तो 86 नंबर की हम बात करें डिफरेंस तो क्या हो जाएगा? कैरा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सतासी नंबर क्वेश्चन आता है आपका, चीड़ रिक्त का उदाहरण है। जो चीड़ है वो किसका उदाहरण है? तो सतासी नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो अनावृत बीजी का उदाहरण आपका चीड़, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 88 नंबर आता है, पादप जगत में सबसे निचले स्थान पर निम्नलिखित में से कौन सा पौधा आपका होता है? तो डिफरेंस 88 नंबर की हम बात करेंगे तो सबसे निचले स्थान पर थैलोफाइटा होता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 89 नंबर की हम बात करेंगे, पादप समुदाय में फर्न तथा फर्न के जैसी प्रजातियां किस समूह में आती हैं? किस समूह में जो है आती हैं? तो 89 नंबर की हम बात करेंगे तो वो टेरिडोफाइटा के अंतर्गत आती हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 90 नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, निम्न में कौन सा आवृत बीजी की एक खास विशेषता है? आवृत बीजी की इनमें से कौन सी खास विशेषता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा डिफरेंस यहाँ पर गुप्त बीज, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, पौधों का रंग जो है, पौधों का रंग जो है रिक्त की उपस्थिति के कारण हरा होता है। किसकी उपस्थिति के कारण? तो आसान सा क्वेश्चन को क्लोरोफिल के कारण, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। 92 नंबर क्वेश्चन आता, आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से पौधे के किस हिस्से में जो है विभेदित काय नहीं होता है? विभेदित काय जो है नहीं होता है, तो डिफरेंट कौन से हिस्से में? टेलोफाइट, थैलोफाइटा में नहीं होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
तिरानवे नंबर क्वेश्चन आपका आता है, मेसोफिल कोशिकाएं किसी पौधों में कहाँ पाई जाती हैं? जो मेसोफिल कोशिकाएं हैं पौधों में कहाँ पाई जाती हैं? तो 93 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स पत्ती में, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर चौरानवे नंबर क्वेश्चन आता है, नाशपाती एक प्रकार का रिक्त पौधा है। जो नाशपाती है वे एक प्रकार का रिक्त पौधा है, तो 94 नंबर की हम बात करेंगे तो हाइड्रोफाइट है आपका, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ पचानवे नंबर क्वेश्चन आपका आता है, पादपों को किन पांच समूह में बांटा गया है? जो पादप हैं इनको किन पांच समूह में बांटा गया है? तो डियर फ्रेंड्स थैलोफाइट में, ब्रायोफाइट में, टेरिडोफाइट, अनावृत बीजी और आवृत बीजी, तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ छियानवे नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से किसे पादप जगत का उभयचर कहते हैं? पादप जगत का जो उभयचर होता है वो किसे कहा जाता है? तो 96 नंबर की हम बात करेंगे ब्रायोफाइट को बोला जाता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 97 नंबर की हम बात करेंगे, विस्कोस फाइबर रिक्त से प्राप्त किया जाता है। जो विस्कोस फाइबर है वो किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो 97 नंबर की हम बात करें डिफरेंस सेलुलोज की, तो ऑप्शन नंबर यह सही हो जाएगा। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर उगने वाले पौधों रातों में कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं? रातों में जो है कार्बन डाइऑक्साइड करते हैं, ग्रहण करते हैं, तो 98 नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो रेगिस्तान में, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। निन्यानवे नंबर की हम बात करें यहाँ पर, निम्न में कौन सा एक भंडारण जड़ नहीं है? भंडारण जो जड़ है इनमें से नहीं है, तो 99 नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो श्वास जड़ जो होती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। हंड्रेड नंबर क्वेश्चन पर पहुंच चुके हैं डियर फ्रेंड्स। रिक्त एक पत्ती के ब्लेड में सिराओं का पैटर्न है, एक रिक्त पत्ती के ब्लेड में जो है सिराओं का पैटर्न है, तो हंड्रेड नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स तो बेनिसन, बेनिसन में, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और क्लास आपको पसंद आएगी तो डियर फ्रेंड्स लाइक जरूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। डियर फ्रेंड्स आपसे इतना ही आग्रह किया जाता है। तो एक सौ एक नंबर की हम बात करेंगे, ब्रायोफाइट के बारे में उनमें से कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है? ब्रायोफाइट के संबंध में से इनमें से कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है? तो एक सौ एक नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इनमें पौधे के शरीर के एक भाग से दूसरे भागों पानी और अन्य पदार्थों के प्रवाह के लिए एक विशेष ऊतक की उपस्थिति पाई जाती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ दो नंबर क्वेश्चन आता है, लिटमस विलयन एक बैंगनी रंग है जिसे लाइकिन से निकाला जाता है, जो कि रिक्त डिवीजन से संबंधित है, पौधे आपके हैं। एक सौ दो नंबर की हम बात करेंगे तो वो किससे संबंधित है? थैलोफाइटा से, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ तीन नंबर की हम बात करेंगे, पादपों में निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया द्वारा घुले हुए खनिज और जलों को जड़ों से पत्तियों तक ऊपर की ओर गति करने में मदद मिलती है, किसके द्वारा? तो डियर फ्रेंड्स एक सौ तीन नंबर की हम बात करेंगे तो स्थानांतरण के द्वारा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 104 नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सही रूप से सुमेलित नहीं है? UP R O A R O pre दो हज़ार सोलह की परीक्षा में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो 104 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, जो घटपर्णी है आपका परजीवी आवृत बीजी आपका नहीं है, तो यहाँ पर जो है गलत हो जाएगा, तो बी ऑप्शन डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 105 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? तो डियर फ्रेंड्स 105 नंबर की हम बात करेंगे तो घटपर्णी जलोद्भिद आपका ये भी आपका संबंध नहीं है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 106 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, लौंग है, लौंग है जो एक तरीके से क्या है? तो 106 नंबर की हम बात करेंगे सूखे फूल आपके होते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपके नेक्स्ट आपका जो चैप्टर आता है वो इलेवंथ नंबर चैप्टर। आपसे दो ही सपोर्ट मांगे डियर फ्रेंड्स, से क्लास को लाइक जो है लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, दो सपोर्ट आप हमारे लिए ज़रूर कीजिए, आपसे बार बार ये रिक्वेस्ट हम कर रहे हैं। इलेवेंथ चैप्टर है आपका प्रकाश संश्लेषण, तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन हम देखेंगे तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो है आपका, पादप निकाय के किस भाग को पौधे का खाद्य कारखाना कहा जाता है? किस भाग को जो हम खाद्य का कारखाना कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, बी, पत्ता को हम बोलते हैं। सेकंड नंबर की हम बात करेंगे वह प्रक्रिया जिसमें पौधे कार्बोहाइड्रेट बनाने के लिए पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और सौर ऊर्जा को मिलाते उसे रिक्त कहा जाता है। तो दो नंबर की हम बात करेंगे तो प्रकाश संश्लेषण उसे कहा जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन नंबर की हम बात करेंगे एक स्थलीय पारिस्थितिकी प्रणाली में हरे पौधे अपनी पंक्तियों पर पड़ने वाले सूर्य के प्रकाश के लगभग रिक्त ऊर्जा ग्रहण करते हैं और इसे खाद्य ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। यहाँ पर तो थर्ड नंबर का आंसर क्या हो जाएगा डियर फ्रेंड्स, एक परसेंट, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चार नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर भोजन बनाने के लिए पादप कोशिका का कौन सा भाग सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करता है? सूर्य के प्रकाश को जो है अवशोषित करता है, तो चार नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर तो क्लोरोप्लास्ट आपका हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। पाँच नंबर क्वेश्चन आपका आता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए समस्त हरे पौधों द्वारा अवशोषित और सौर विकिरण का प्रतिशत लाभ कितना होता है? तो पाँच नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स यहाँ पर तो एक परसेंट आपका होता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सिक्स नंबर की हम बात करेंगे, पौधों में क्लोरोफिल मुख्यतः पाया जाता है। पौधों में जो क्लोरोफिल होता है मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? आसान सा क्वेश्चन, पत्तियों में पाया जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन आपका आता है, वनस्पति के द्वारा शोषण किया गया अतिरिक्त जल ज़्यादातर इसकी हवा में जो है विलीन होता है। तो सात नंबर की हम बात करेंगे पत्ते की ऊपरी सतह पर, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
इसी के साथ आठ नंबर क्वेश्चन आपका आता है, प्रकाश संश्लेषण मुख्य रूप से किसका कार्य है? जो प्रकाश संश्लेषण है वो मुख्य रूप से किसका कारण है? तो आठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस पत्ता का, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। नाइन्थ नंबर की हम बात करेंगे, पृथ्वी पर कार्बन डाइऑक्साइड का कम से कम रिक्त स्तरीकरण शैवालों द्वारा प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से किया जाता है। तो नाइन्थ नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो आधा किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कौन सी गैस जो है मुक्त होती है? तो कौन सी गैस हमारी मुक्त होती है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में? बहुत ही आसान क्वेश्चन बताएंगे, ऑक्सीजन हमारी मुक्त होती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर की हम बात करेंगे, प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से रिक्त को संश्लेषित करने के लिए करते हैं। तो डिफरेंस से ग्यारह नंबर की हम बात करेंगे, ग्लूकोज को जो है संश्लेषित करने के लिए करते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन आता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया रिक्त की मौजूदगी में होती है। जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया है वो किसके आपके मौजूदगी में होगी? तो आसान सा क्वेश्चन, क्लोरोफिल और सूर्य की रोशनी के मध्य, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और तेरह नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, इनमें से कौन सा ऊर्जा रूपांतरण है जो प्रकाश संश्लेषण नामक प्रक्रिया में होता है? तो डिफरेंस यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर चार ऑप्शन में डिफरेंस क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा light energy to chemical energy यहाँ पर, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम चैप्टर नंबर ट्वेल्थ नंबर आता है, जिसमें बात की गई डिफरेंस यहाँ पर पादप रोग की, तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? पादप रोग, बारहवां चैप्टर है डिफरेंस, देखेंगे इसके रिलेटेड क्वेश्चन। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो है आपका आता है यहाँ पर, कुछ पौधों के बीज अंकुरित नहीं हो पाते हैं, बीज जो है अंकुरित नहीं हो पाते हैं, वे फल भक्षी पक्षियों के पाचन क्षेत्र में ना गुजरें, इसका कारण है आपका क्या है? तो वन नंबर की हम बात करें डिफरेंस, बीज आवरण अपारगम्यता, तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सेकंड नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा पादप रोग का एक प्रकार है? पादप रोग का इनमें से कौन सा आपका जो प्रकार है? तो सेकंड नंबर की हम बात करें डिफरेंस ब्लाइट, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। थर्ड नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, किसकी कमी के कारण जो है फल चटकना या फटता है, चटकता है फटकता है, तो थर्ड नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर बोरोन की कमी से, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और फोर्थ नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी फसल जो है अगैती झुलसा रोग से प्रभावित होती है? अगैती झुलसा रोग से प्रभावित होती है, तो चार नंबर की हम बात करें डिफरेंस आलू, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। पाँच नंबर की हम बात करेंगे, माइकोप्लाज्मा के कारण होने वाली बीमारी का पता करें। माइकोप्लाज्मा के द्वारा कौन सी बीमारी होती है? तो डिफरेंस बैगन का छोटा पत्ता, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपका छः नंबर क्वेश्चन पर।
मक्के के लिए उगने से पहले इस्तेमाल करने के लिए निम्नलिखित में से किस तृणनाशक हर्बिसाइड का जो है सिफारिश की गई थी? तो यहाँ पर सिक्स नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, एंट्राजीन की आपकी की गई थी, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। सात नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर खट्टे फलों में कैंकर की बीमारी किसके कारण होती है? जो खट्टे फल हमारे होते हैं उनमें कैंकर की बीमारी होती है, वो किसके कारण होती है? तो डियर फ्रेंड्स बैक्टीरिया के कारण होती है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और आठ नंबर आता है आपका, आलू में ब्लैक हार्ट किसके कारण होता है? जो आलू है उसमें ब्लैक हार्ट किसके कारण होता है? तो डियर फ्रेंड्स भंडारण में ऑक्सीकरण ऑक्सीजन की कमी, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट आपका, तो यहाँ पर नेक्स्ट चैप्टर जो है आपका थर्टी नंबर चैप्टर आता है, जिसमें वो कहते हैं सूक्ष्म जीव एवं खाद्य श्रृंखला से रिलेटेड आपके क्वेश्चन हम देखेंगे डियर फ्रेंड। तो क्लास अगर आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे डियर फ्रेंड्स। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पर देखते हैं, प्रवाल कोरल या प्रवाल पूर्वक कोरल पॉलिप्स हम बोलते हैं और रिक्त के बीच में सहजीवी संबंध का एक उदाहरण है। यूपीएसआई 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो फर्स्ट नंबर का जो आंसर डियर फ्रेंड्स जॉक्सांथेला आपका हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। सेकंड नंबर की हम बात करेंगे, वे जीव जो अन्य जीवों को मांस खाकर अपना पोषण प्राप्त करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो डियर फ्रेंड्स सेकंड नंबर की हम बात करेंगे उन्हें मांस भक्षी के नाम से जानते हैं, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका आता है, जीव विज्ञान की भाषा में रिक्त दो जीवों के बीच एक संबंध है जिसमें एक जीव को लाभ होता है और दूसरे को जीव अप्रभावित रहता है। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ थर्ड नंबर की हम बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, सहभोजित उसे हम बोलते हैं, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन आपका आता है, नाइट्रोजन प्रतिस्थापन जीवाणु फिक्सिंग बैक्टीरिया और फलीदार पौधे के बीच के संबंध रिक्त का एक उदाहरण है। किसका उदाहरण है? तो चार नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सहजीवता तक, जीवता का, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और पाँच नंबर की हम बात करेंगे, लाइकेन में कवक और शैवाल के बीच संबंध रिक्त का एक उदाहरण है। लाइकेन में कवक और शैवाल के बीच का जो रिक्त का संबंध का एक उदाहरण है वो कौन सा संबंध है? तो पाँच नंबर की हम बात करें डिफरेंस सहजीवता, तो ऑप्शन नंबर बी है सही हो जाएगा। छः नंबर क्वेश्चन आता है, तीन प्रकार के परपोषी होते हैं, निम्न में से कौन से इनमें से एक नहीं है? तो डिफरेंस इनमें से कौन सा नहीं है जो कि छह प्रकार के परपोषी में से, तो सिक्स नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो उपभोक्ता आपका हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर हम सात नंबर क्वेश्चन की, पोषण के स्वपोषी रूप के लिए रिक्त आवश्यक होता है, क्या आवश्यक होता है? तो सात नंबर की हम बात करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश आपका, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
आठ नंबर क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस प्रकार के जीव में स्वपोषी पोषण पाया जाता है? किस प्रकार के जीव में जो है स्वपोषी पोषण पाया जाता है? तो डिफरेंस आठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर तो जीवाणु में, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नाइन्थ नंबर की हम बात करेंगे, किसी खाद्य श्रृंखला में एक पौष्टिकता स्तर से दूसरे पौष्टिकता स्तर तक कितने प्रतिशत ऊर्जा का हस्तांतरण होता है? तो डिफरेंस नाइन्थ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर तो जीरो पॉइंट वन आपका, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। दस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर स्वपोषी ऑटोट्रोफ जीवों की कार्बन और ऊर्जा संबंधी आवश्यकताएं रिक्त की प्रक्रिया द्वारा पूरी होती हैं। तो डिफरेंस किसके द्वारा पूरी होती हैं? तो दस नंबर की हम बात करें डिफरेंस प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस के कारण जो है प्रक्रिया जो द्वारा पूरी होती है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर आपका क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन एक स्वपोषी है? इनमें से चार ऑप्शन में से बताना है कौन सा स्वपोषी आपका होता है। तो ग्यारह नंबर का आंसर जो होगा डिफरेंस पौधे अपने आप में स्वपोषी होते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और बारह नंबर की हम बात करेंगे, नाइट्रोजन के निर्धारण के लिए कौन सा सहजीवी जीवाणु जिम्मेदार है? कौन सा सहजीवी जीवाणु जिम्मेदार है? तो बारह नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो राइजोबियम, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। तेरह नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा छोटी आंत में पाए जाने वाले जीवाणुओं का वह समूह है जिनकी जल में मौजूदगी रोग कारक सूक्ष्म जीवों के द्वारा संदूषण का संकेत आपका देती है? तो थर्टी नंबर का आंसर क्या होगा डिफरेंस, कॉलीफॉर्म का संकेत यहाँ पर देती है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौदह नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन एक कोशिकीय नहीं है? इनमें से कौन है जो कि एक एक कोशिकीय नहीं है? तो चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा डिफरेंस, तो आपका स्पायरोगायरा आपका हो जाएगा। क्या? स्पायरोगायरा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पंद्रह नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से किसे हरित शैवाल भी कहा जाता है? इनमें से कौन है जिसे हरित शैवाल कहा जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा डिफरेंस यहाँ पर, क्लोरोफाइसी को हम क्या कहते हैं, हरित शैवाल कहते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सिक्सटीन नंबर की हम बात करेंगे, दांतों की सड़न रिक्त के कारण होती है। जो दांतों की सड़न है वो किसके कारण होती है? तो डियर फ्रेंड्स बैक्टीरिया के कारण। ये क्वेश्चन मैंने इसी क्लास में आपके लिए कराया था डियर फ्रेंड्स, आसान सा क्वेश्चन है। सेवनटीन नंबर की हम बात करेंगे, शाकाहारी भोजन श्रृंखला में रिक्त पोषी स्तर बनाते हैं, तो रिक्त पोषी स्तर बनाते हैं, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा डियर फ्रेंड्स, कौन सा स्तर बनाते हैं, तो क्या बताएंगे डियर फ्रेंड, तो सेवनटीन नंबर में दूसरा स्तर आपको बनाते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन आता है, किसी दिए गए क्षेत्र में सजीवों अर्थात पौधों तथा पशुओं दोनों की कुल संख्या क्या कहलाती है? तो डियर फ्रेंड्स दोनों की संख्या क्या कहलाती है, तो जैव भार आपका कहलाती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्न में से कौन सा युग्म जो है परजीवी संबंध का प्रतिनिधित्व करता है? तो उन्नीस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, तो कुत्ते पर किलनी जो होती है वो आपका किसका जो है आपका जो है प्रतिनिधित्व करता है, तो परजीवी संबंध का। तो डियर फ्रेंड्स बढ़ेंगे यहाँ पर नेक्स्ट आपका नेक्स्ट चैप्टर पर बढ़ते हैं यहाँ पर डियर फ्रेंड। तो नेक्स्ट चैप्टर आपका जो है आपका फोर्टीन नंबर चैप्टर है पशुपालन एवं कृषि डियर फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे डियर फ्रेंड्स, और आपका जो है पास के बेल आइकन की डियर फ्रेंड्स जरूर दबाएंगे, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास आपकी रहने वाली है डियर फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ पर हम बढ़ेंगे, आप जो है आपका फोर्टीन नंबर चैप्टर के रिवीजन को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन आपका आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से आपका कौन जो है कृषि उत्पादकता में गिरावट के लिए कारण नहीं माना जाता है? कौन सा कारण नहीं माना जाता है? तो निर्वाह खेती आपका नहीं माना जाता है, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन आता है, कृषि के क्षेत्र में गोल क्रांति का संबंध किससे है? तो जो गोल क्रांति का संबंध डिफरेंस किससे है? तो आप बताएंगे आलू से, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका आता है यहाँ पर, एक प्रकार की कृषि व्यवस्था है जिसमें भूमि का मालिक एक किराएदार को अपने हिस्से की भूमि पर पैदावार एक हिस्से के बदले में अपनी भूमि का उपयोग करने देता है। तो थर्ड नंबर की हम बात करें डिफरेंस शेयर क्रॉपिंग में आपका कहा करा किया जाता है ऐसा। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर बढ़ेंगे यहाँ पर हम चार नंबर क्वेश्चन पर। 1980 के दशक की शुरुआत में बिहार में जंगल बचाओ आंदोलन शुरू हुआ और बाद में झारखंड और उड़ीसा जैसे राज्यों में फैल गया। जब बिहार सरकार ने प्राकृतिक साल वन के स्थान पर रिक्त उपजाने का फैसला लिया, तब सिंहभूमि जिले के आदिवासियों ने सरकार के इस फैसले को विरोध करते हुए आंदोलन जो है किया था। तो कौन सा आंदोलन जो है किया था डिफरेंस, किसकी खेती के जो है फैसला लिया उसके बाद? तो चार नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर सागौन बागान के समय पर इसकी विरोध किया था, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पाँच नंबर क्वेश्चन आता है, इनमें से कौन सा जो है एक कृत्रिम कीटनाशक नहीं है? कृत्रिम कीटनाशक इनमें से कौन नहीं है? तो पाँच नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो पैराकीट हो जाएगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ छः नंबर क्वेश्चन आपका आता है, सामान्य मिट्टी का कार्बन नाइट्रोजन अनुपात लगभग कितना है? कार्बन नाइट्रोजन अनुपात जो है कितना है? तो छः नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, टेन अनुपात जो है आपका टेन रेशियो वन आपका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। सात नंबर क्वेश्चन आपका आता है, बहुत अधिक नमी और भारी वर्षा वाली गर्म उष्णकटिबंधीय स्थिति किस फसल के लिए अनुकूल जलवायु आपकी होती है? तो सात नंबर का जो आंसर है डिफरेंस जूट के लिए, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आठ नंबर की हम बात करेंगे, भारत में हर रिक्त वर्षों के बाद कृषि संगणना की जाती है आपकी कितने वर्षों के बाद? तो आठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो पाँच वर्षों के बाद, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा आपका।
नाइन्थ नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय कृषि के क्षेत्र में विशेष रूप से हरित क्रांति के बाद एक महत्वपूर्ण इनपुट बन गया है? महत्वपूर्ण इनपुट क्या बन गया है? तो नाइन्थ नंबर की हम बात करें डिफरेंस उर्वरक बन गया है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ दस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, चींटियों के हमले व फसलों की सुरक्षा के लिए निम्नलिखित में से किस कीटनाशक का कीटनाशक का जो प्रयोग किया जाता है? तो दस नंबर की हम बात करें डिफरेंस, यहाँ कपूर का प्रयोग हम करते हैं, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आता है आपका, फलोदान के अध्ययन को जो बागवानी की एक शाखा है किस नाम से जाना जाता है? तो ग्यारह नंबर की हम बात करें डिफरेंस से ओलेरीकल्चर के हम नाम से जानते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन आपका आता है, शहरों में भूमिगत मिट्टी के प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण कौन सा है? जो शहरों में मिट्टी प्रदूषण का जो सबसे बड़ा कारण है वो क्या है? तो बारह नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो कैडमियम आपका है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन आपका आता है, सिंचाई के पानी में उर्वरक और रसायनों की मिलावट रिक्त कहलाती है, क्या कहलाती है यहाँ पर? तो तेरह नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो क्या फर्टिगेशन आपकी कहलाती है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर आता है, जिसमें आपसे कहता है यहाँ पर एक अच्छी तरह से सड़े पौधे और पशु अवशेष कौन सी खाद का एक प्रकार है आपके? तो कौन सी खाद का प्रकार है? तो डियर फ्रेंड्स कंपोस्ट खाद का प्रकार से आपके होते हैं सड़े पौधे और पशु अवशेष जो होते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और फिफ्टीन नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, कौन सा व्यक्ति जो है संकरित ज्वार हाइब्रिड सोरगम के पिता के रूप में प्रसिद्ध है? तो डियर फ्रेंड्स कौन है प्रसिद्ध? तो फिफ्टीन नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, हाँ, नीलम राजू गंगा प्रसाद राव, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपके सोलह नंबर क्वेश्चन पर, राइजोबियम और कुछ नील हरित शैवाल जैसे सूक्ष्म जीव स्तरीकरण में जो है मदद करते हैं। तो किसकी स्तरीकरण में मदद करते हैं? तो सिक्सटीन नंबर की हम बात करेंगे नाइट्रोजन के स्तरीकरण में, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन आता है, भारत में हरित क्रांति द्वारा चावल और गेहूं की खेती के लिए किस तरह के बीज जो है प्रचलन में लाए गए थे? किस तरह के जो है बीज प्रचलन में लाए गए थे? तो डियर फ्रेंड्स सत्रह नंबर का जो आंसर होगा आपका क्या हो जाएगा, एच बी जो है एच बाई बी बीज आपका हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अठारह नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से किसे एक पेडानोजिस्ट के रूप में जाना जाता है? पेडानोजिस्ट के रूप में जाना जाता है, तो अठारह नंबर की हम बात करें डिफरेंस मृदा वैज्ञानिक को, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर की हम बात करेंगे, कौन सा रासायनिक यौगिक ब्लू विट्रोल के रूप में जाना जाता है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से एक कीटनाशक, रंग बंधक और एक कवकनाशी के रूप में किया जाता है? तो उन्नीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस कॉपर सल्फेट, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
बीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, भारत में पूरी तरह से जैविक कृषि अपनाने वाला प्रथम राज्य कौन सा है जिसने पूरी तरह से आपको जो है जैविक कृषि कृषि को जो है अपनाया है? तो बीस नंबर का आंसर क्या होगा डियर फ्रेंड्स, सिक्किम राज्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। इक्कीस नंबर की हम बात करेंगे, खरबूजा और तरबूज उगाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है आपका सस्य मौसम आपका होता है? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ सही मौसम आपका कौन सा होता है? तो इक्कीस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स जायद में, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बाईस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन मृदीय कारकों से संबंधित है आपका? मृदीय कारकों से कौन सा संबंध है? तो बाईस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स मृदा आपका, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। तेईस नंबर की हम बात करेंगे, किस प्रकार की मिट्टी प्रकृति में स्वजुताई वाली मिट्टी है? कौन सी मिट्टी है जो स्वजुताई वाली मिट्टी है? तो वो हो जाती है काली मिट्टी, तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। आते हैं यहाँ पर हम चौबीस नंबर क्वेश्चन पर, मृदा जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी है उत्तर प्रदेश के रिक्त जिले में पाई जाती है। तो कौन सी मृदा है जिसमें पोटास की कमी और उत्तर प्रदेश के जिले में पाई जाती है? तो चौबीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस कहाँ पर? जौनपुर में, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। पच्चीस नंबर की हम क्वेश्चन की बात करेंगे, मृत जीव एवं जानवरों को खाद मिट्टी में परिवर्तित करने वाले सूक्ष्म जीवों को किस नाम से जाना जाता है? मृत जीव जो होते हैं जानवरों को खाद और मिट्टी में जो परिवर्तित कर देते हैं उन सूक्ष्म जीवों को हम किस नाम से जानते हैं? तो पच्चीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस अपघटन करने वाले जो जीव होते हैं उनके नाम से हम जानते हैं। तो डिफरेंस यहाँ पर छब्बीस नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे, रिक्त एक साधारण उपकरण है जिसका प्रयोग जंगली घास को हटाने लिए हटाने के लिए और मिट्टी को ढीला करने के लिए किया जाता है। तो कौन से इसमें से आपका जो उपकरण हो जाएगा? तो छब्बीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस फावड़ा आपका हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। सत्ताईस नंबर की हम बात करेंगे, ऐसा बागान जहां बिक्री के लिए एक नगद फसल उगाई जाती है उसे रिक्त के रूप में जाना जाता है। तो डियर फ्रेंड्स सत्ताईस नंबर की हम बात करेंगे उसे रोपड़ खेती उसे हम कहते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर की हम बात करेंगे, यहाँ काली मिट्टी को रिक्त भी कहते हैं। काली मिट्टी को जो है क्या कहा जाता है? तो अट्ठाईस नंबर की बात करेंगे तो काली मिट्टी का जो क्वेश्चन है मैं डिफरेंस पहले भी आपको करा सकता हूँ, करा चुका हूँ। तो काली मिट्टी को हम क्या कहते हैं? रेगूर के नाम से भी हम जानते हैं, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। और इसी के साथ उनतीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, किस भारतीय गैर सरकारी संगठन को पारिस्थितिकीय स्थायी कृषि आदर्श नमूना के संवर्धन हेतु संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी 2017 इक्वेटर पुरस्कार जो प्रदान किया गया है किसको? तो dear friends UP police constable 2018 का क्वेश्चन है, तो उनतीस नंबर का आंसर क्या होगा? स्वयं शिक्षण प्रयोग को, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
थर्टी नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा बागान जो है फसल नहीं है? इनमें से कौन सा जो है बागान फसल नहीं है? तो यहाँ पर थर्टी नंबर का जो आंसर होगा डिफरेंस क्या हो जाएगा? मोटे अनाज, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इकतीस नंबर की हम बात करेंगे, तूर दाल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जो तूर दाल है उसको अन्य किस नाम से हम जानते हैं? तो इकतीस नंबर की बात है डिफरेंस अरहर के नाम से जानते हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर बत्तीस नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की एक फसल नहीं है? रबी की इनमें से कौन सी फसल नहीं है? तो बत्तीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस कपास। कपास जो है रबी की फसल आपकी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी है सही हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस फसल की अनुवांशिक रूप से संवर्धित किस्म को भारत में उगाने के लिए अनुमति है? भारत में उगाने के लिए आपकी क्या है अनुमति है, तो किसकी फसल के लिए? तो तैंतीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर कपास की फसल के लिए, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अब भारतीय कृषि के संबंध में बेबर, दहिया और पोडू शब्द निम्नलिखित में से किसके स्थानीय नाम है? किसके जो है स्थानीय नाम है? तो चौंतीस नंबर की हम बात करेंगे खेती का आधुनिक स्वरूप के जो है नाम है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ पैंतीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत है? इनमें से कौन सा कथन है जो गलत है? आपका चार कथन दिए गए हैं, तो पैंतीस नंबर के हम जो आंसर की बात करेंगे तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोमट मृदा का उपयोग जो है घर, खिलौने, मूर्तियाँ बनाने के लिए किया जाता है, ये आपका गलत है और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन आता है, मृदा की नमी बनाए रखने के लिए जैविक पदार्थ या परत से अनावृत भूमि को ढकने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो छत्तीस नंबर की बात करेंगे उसको मल्चिंग उसको हम कहते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से जायद फसल कौन सी है? इनमें से जायद की फसल जो है कौन सी है? तो सैंतीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस है कि चावल हो जाएगी, खरबूजा, कपास या गेहूं आपकी हो जाएगी। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा डिफरेंस? तो खरबूजा आपकी हो जाएगी, जो कि एक जायद की फसल है। अभी पीछे ही मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करा के आया हूँ डिफरेंस से। बढ़ेंगे यहाँ पर हम अड़तीस नंबर क्वेश्चन पर। और रबी की फसल की कटाई जो होती है प्राय कौन से मौसम में आपकी होती है, कौन से महीने में जाकर होती है रबी की कटाई? तो अड़तीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस, मार्च जून में जाकर इसकी कटाई होती है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। उनतालीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल है? इनमें से कौन सी जो है खरीफ की फसल है? तो उनतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो जूट का आप हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
चालीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा में सूक्ष्म कणों का एक अनुपात बड़े कणों की अपेक्षाकृत अधिक होता है? बड़े कणों की जो अपेक्षाकृत जो है अधिक होता है, तो यहाँ पर चालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चिकनी मृदा, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इकतालीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, ऑपरेशन जो फ्लड है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑपरेशन जो फ्लड था वो निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? तो डिफरेंस इकतालीस नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? भारत की डेयरी उद्योग से, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। बात करेंगे बयालीस नंबर क्वेश्चन की, सील किए जाने योग्य या खुले कांच के पात्र जिसमें मृदा या पादप होते हैं और उन्हें रख रखाव के लिए खोलकर उनके अंदर के पादप तक पहुंचा जा सकता है, तो रिक्त के नाम से जाने जाते हैं। तो डिफरेंस से किसके नाम से जाने जाते हैं? तो आपका टेरारियम के नाम से जानते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ पढ़ेंगे यहाँ पर आपके तैंतालीस नंबर क्वेश्चन पर, यहाँ पर उष्णकटिबंधीय वर्षा के कारण होने वाले तीव्र अपरदन के कारण निम्नलिखित में से कौन सी प्रकार की मृदा की जो है उर्वरता कम हो जाती है? उर्वरता जो है कम हो जाती है, तो तैंतालीस नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो लेटेराइट मृदा की, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ चवालीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, चवालीस नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, टमाटर, प्याज और आलू की कीमतों में अस्थिरता को रोकने के उद्देश्य के भाग स्वरूप इसके उत्पादन और प्रसंस्करण को बढ़ावा देने के लिए बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा घोषित योजना का नाम क्या है? तो डियर फ्रेंड चवालीस नंबर की हम बात करेंगे उसका ऑपरेशन ग्रीन्स उस घोषणा ग्रीन्स जो है उस घोषणा का नाम है, ऑपरेशन का नाम है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। बात करेंगे पैंतालीस नंबर क्वेश्चन की, आईसीएआर केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान सीपीआरआई जो है कहाँ पर स्थित है आपका? तो पैंतालीस नंबर का आंसर क्या होगा डिफरेंस कहाँ पर? शिमला में आपकी स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी है सही हो जाएगा। और इसी के साथ पढ़ेंगे यहाँ पर हम छियालीस नंबर क्वेश्चन पर, रिक्त बागवानी की एक शाखा है क्योंकि यह फसल की कटाई के समय से फूलों और सजावटी फसलों की खेती से संबंधित है, तो छियालीस नंबर का आंसर क्या डिफरेंस फ्लोरिकल्चर, तो यहाँ पर ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सा फसल खरीफ फसल नहीं है? खरीफ की फसल में से कौन सी नहीं है? सैंतालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो सरसों आपका हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा दक्कन के पठार के पूर्वी और दक्षिणी भाग में कम वर्षा वाले क्षेत्र में क्रिस्टलीय आग्नेय चट्टानों पर विकसित होती है? तो यहाँ पर अड़तालीस नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो क्या आंसर हो जाएगा? लाल मृदा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर उनचास नंबर क्वेश्चन की, यहाँ पर हम लेटराइट मृदा में निम्नलिखित में से किसकी अधिकता होती है? तो जो लेटराइट मृदा होती है इसमें किसकी अधिकता जो है अधिक होती है? तो डिफरेंस राइट आंसर क्या हो जाएगा? आयरन ऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर आपके नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर डिफरेंट, तो नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आपका क्या होता है, इसी के साथ यहाँ पर जो है पचास नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मिट्टी के पीएच को रक्त में मिलाकर बढ़ाया जा सकता है, तो किसमें मिलाकर जो है हम बढ़ा सकते हैं? तो पचास नंबर की हम बात करेंगे चूना पत्थर में, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड क्लास अगर आपको बेहतरीन और अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। डियर फ्रेंड्स आपसे दो सपोर्ट हमारे लिए चाहिए, तो दो सपोर्ट हमारे लिए आराम से आप कर सकते हैं। इक्यावन नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक रूप से नाइट्रोजन स्थिरीकारक है? नाइट्रोजन स्थिरीकारक इनमें से कौन सा है? तो इक्यावन नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, तो नील हरित शैवाल आपका हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बावन नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा एक नाइट्रोजन स्थिरीकरण वाला जीव नहीं है? नाइट्रोजन के स्थिरीकरण करने वाला एक जीव नहीं है इनमें से, तो चार ऑप्शन में से कौन सा नहीं है? तो फिफ्टी टू नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, एजोटोबैक्टर आपका नहीं है। नॉस्टॉक, एनाबीना और महाकोराइजा ये आपके क्या होते हैं, जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण में बहुत ही सहायता जो है करते हैं, तो सी ऑप्शन यहाँ पर जो है अलग हो जाएगा। तिरपन नंबर की हम बात करेंगे, चावल की खेती के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा जो है उपयुक्त नहीं है? कौन सी मृदा है जिसमें हम चावल को नहीं उगा सकते? तो तिरपन नंबर की हम बात करेंगे शुष्क मृदा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौवन नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, लेटेराइट मृदा में निम्नलिखित में से किस रसायन की कमी पाई जाती है? जो लेटेराइट मृदा होती है उसमें कौन सी रसायन की जो कमी पाई जाती है? तो चौवन नंबर की हम बात करें डिफरेंस, सिलिका की कमी पाई जाती है। और यहाँ पर पचपन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मृदा क्षरण का प्रमुख कारण क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें बताना है कि जो मृदा का क्षरण होता है इसका प्रमुख कारण क्या है। तो पचपन नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा? अतिचारण। अतिचारण का मतलब होता है ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे जानवर होते हैं वो जो है चराई करते हैं, उससे संबंधित आपका ये हो जाएगा अतिचारण। तो यहाँ पर बात करेंगे छप्पन नंबर क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सा जायद फसल है? जायद फसल इनमें से कौन सी है? तो छप्पन नंबर की हम बात करेंगे सोयाबीन आपकी है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। सत्तावन नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की कृषि मानसून तथा मृदा की प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर कर जो है होती है? तो सत्तावन नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, प्राचीन निर्वाह कृषि आपकी हो जाएगी, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ अट्ठावन नंबर क्वेश्चन आता है, बुआई का समय प्रारंभ होने से पूर्व भारत सरकार फसलों को न्यूनतम समर्थन मूल्य क्यों घोषित करती है? क्यों घोषित करती है? तो डिफरेंस अट्ठावन नंबर की हम बात करेंगे, कीमतों की अस्थिरता से किसानों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
उनसठ नंबर क्वेश्चन आपका आता है, उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा का निर्माण होता है? डिफरेंट जहाँ पर उच्च तापमान रहता है, भारी वर्षा होती है, वहाँ पर किस प्रकार की मृदा का जो उत्पादन होता है? तो उनसठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो लेटराइट मृदा का जो उत्पादन होता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। साठ नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा मृदा में उपस्थित एक बृहद पोषक तत्व होता है? बृहद पोषक तत्व इनमें से कौन सा होता है? तो साठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो कौन सा हो जाएगा? मैग्नीशियम, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इकसठ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ, निम्नलिखित में से कौन सी खारी मिट्टी नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें बतानी है खारी मिट्टी इनमें से कौन सी नहीं है। केलिया, राकर, कलकर आपका रहे, इनमें से कौन सी है जो खारी मिट्टी नहीं है? तो इकसठ नंबर की हम बात करेंगे तो केलिया is the right answer, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बासठ नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी फसल जो है वृद्धि के लिए 210 ठंड से मुक्त आपका फॉरेस्ट फ्री डेज और तेज धूप में रहती है? तो डिफरेंस कौन सी? तो यहाँ बासठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस कपास आपकी रहती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तिरसठ नंबर क्वेश्चन आता है यहाँ पर, मृदा अपरदन का निम्नलिखित में से कौन सा एक कारण नहीं है? मृदा अपरदन जो है किसके द्वारा नहीं होता है? अतिचारण मैंने बताया था, इसके द्वारा जरूर होता है, बाढ़ के द्वारा होता है, भूस्खलन के द्वारा होता है, क्या वनरोपण से होता है? तो नहीं, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौंसठ नंबर की हम बात करेंगे, अंगूर की खेती को क्या कहते हैं? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो ऐसे कहते हैं विटीकल्चर, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो डिफरेंस यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम पैंसठ नंबर क्वेश्चन पर, झूम कृषि को रिक्त नाम से भी जाना जाता है। जो हमारी झूम खेती है उसको किस खेल नाम से भी जानते हैं? तो यहाँ पर पैंसठ नंबर का जो आंसर डिफरेंस स्थानांतरण कृषि के नाम से भी जानते हैं, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। छियासठ नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन मिट्टी के लिए दीर्घकालिक नुकसान का कारण बनता है? मिट्टी के लिए जो दीर्घकालिक नुकसान का कारण बनता है वो क्या होता है? तो डिफरेंस प्लास्टिक होता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम आपके सड़सठ नंबर क्वेश्चन पर, नई जलोढ़ मृदा का वर्णन करने के लिए किस शब्द का जो है उपयोग किया जाता है? हमें नई मृदा का जो है, जो हम मृदा का वर्णन करना है या फिर हमें बनाना है, उसे हम किस जो है नए शब्द को उपयोग करते हैं? तो सड़सठ नंबर की बात है डिफरेंस खादर का, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अड़सठ नंबर की हम बात करेंगे, भारत में हरित क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जो हरित क्रांति है भारत में वो किससे संबंधित है? तो अड़सठ नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस खाद और कृषि अनुसंधान उत्पादन से, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
बढ़ेंगे यहाँ पर हम सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन पर, यानी आपका उनहत्तर नंबर क्वेश्चन पर डियर फ्रेंड्स, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, भारत की प्रमुख खाद्य फसल निम्नलिखित में से कौन सी है? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर भारत की प्रमुख फसल आपको बतानी है, तो सिक्सटी नाइन नंबर की हम बात करें यहाँ पर चावल और गेहूँ आपके हो जाएंगे, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन की हम बात करेंगे, वनोन्मूलन के प्रभाव के बारे में बनाए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा जो है गलत है आपका, इनमें से कौन सा कथन जो है गलत है? तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर कौन सा हो जाएगा चार में से, तो जी ये वायुमंडल में क्या करता है, ओ टू के स्तर, ओ टू के स्तर जो क्या है स्तर को बढ़ाता है, तो ये आपका जो है गलत कथन है। इसी के साथ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है, जोतना मृदा को बनाता है। जोतना एक तरीके से जो है मृदा को क्या बनाता है, तो सेवेंटी वन नंबर की हम बात करेंगे, खरपतवारों से मुक्त करता है और धरती और ढीला होता है, हवादार और खाद्य के लिए आसान होता है, तो उपर्युक्त यहाँ पर सही हो जाएगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो यहाँ पर बहत्तर नंबर की हम बात करेंगे, वनों की कटाई से मृदा अपरदन तेजी से बढ़ जाता है। वनों की कटाई से जो मृदा अपरदन है वो तेजी से बढ़ जाता है, क्योंकि तो यहाँ पर सेवेंटी टू नंबर की हम बात करेंगे, जड़ें जो है मृदा को दृढ़तापूर्वक जो है पकड़ लेती हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका आता है, गायों में दुग्ध उत्पादन रिक्त के द्वारा निर्धारित किया जाता है। गायों में जो दुग्ध उत्पादन है वो रिक्त के द्वारा किया जाता है। तो तिहत्तर नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, तो गायों के पोषण जो है जरूरतों के लिए, तो डी बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ जो है यहाँ पर डियर फ्रेंड्स जो बी ऑप्शन यहाँ पर यहाँ पर गलती से जो है गलत हो गया है, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर वृत्त दुग्ध श्रवण काल को जो है यहाँ पर के द्वारा निर्धारित किया जाता है, तो तिहत्तर नंबर का डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है, निम्न वर्णित गाय की नस्लों में कौन सी एक देशीय नस्ल है? गायों की नस्लों में से एक देशीय नस्ल कौन सी है? तो सेवेंटी फोर नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो साहिवाल, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में फसलों में से कौन सी दो फसलें जो हैं खरीफ की फसलें हैं? इनमें से दो फसल कौन सी हैं जो खरीफ की फसलें हैं? तो पचहत्तर नंबर की हम बात करें डिफरेंस, धान और मूंगफली आपकी हो जाएंगी, तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। सेवेंटी सिक्स नंबर आता है, खरीफ की फसल की जो अवधि होती है वो कितनी होती है? तो सेवेंटी सिक्स नंबर की हम बात करेंगे, जून से अक्टूबर के मध्य होती है आपकी खरीफ फसल की अवधि। ऑप्शन नंबर बी है सही हो जाएगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, उन जीवीय कारकों की पहचान करें जो खाद्य सामग्री को भंडारण के दौरान क्षति पहुंचाते हैं। तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर सेवेंटी सेवन नंबर की हम बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, उपर्युक्त तो सभी आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पर जो आपका 78 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, उस कच्चे माल का नाम बताइए जो पशुओं की कोशिकाओं को ऊर्जा प्रदान करते हैं। पशुओं की कोशिकाओं को जो है ऊर्जा प्रदान करते हैं, तो 78 नंबर की हम बात करें डिफरेंस, तो भोजन आपके होते हैं। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, भोजन। 79 नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, उसकी पहचान कीजिए जो कि पशुधन का भाग नहीं है। चार ऑप्शन में से जो पशुधन का भाग नहीं है वो क्या नहीं है, तो 79 नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस क्या हो जाएगा, मोर आपका, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे अस्सी नंबर क्वेश्चन की, यहाँ पर न्यूनतम या बिना रसायन के प्रयोग की खेती, कृषि खेती प्रणाली का उपयोग, खाद के अधिकतम निवेश, खेत अवशेष तथा खेत कारक का उपयोग जो है प्रयोग या कहलाता है आपका, तो क्या कहलाता है डियर फ्रेंड्स, जैव कृषि आपका कहलाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इक्यासी नंबर क्वेश्चन आपका आता है, जमीन के जमीन के रिक्त स्थान में पानी के रिसने की प्रक्रिया को कहते हैं। जमीन में जो रिक्त स्थान होता है उनमें जो पानी रिसता है उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो डियर फ्रेंड्स उस प्रक्रिया को हम कहते हैं अंत स्पंदन आपका कहते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बयासी नंबर की हम बात करेंगे, अधिकांश वनस्पति उद्यानों के पास जो है इनके भी बैंक हैं। क्या अधिकांश जो वनस्पति उद्यान है उनके पास भी इनके भी बैंक है, तो 82 नंबर का जो आंसर है डिफरेंस बी जी के, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तिरासी नंबर क्वेश्चन आता है, संबंधित फसल प्रजातियों के बीच में क्रॉस क्या कहलाता है, तो क्रॉस जो है क्या कहलाता है, तो डिफरेंस है तिरासी नंबर की हम बात करेंगे तो अंतर विशिष्ट संकरण आपका कहलाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौरासी नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, बड़ी गांठ वाली मिट्टी को इसके द्वारा मसल दिया जाता है, किसके द्वारा मसल दिया जाता है, तो चौरासी नंबर की हम बात करें डिफरेंस समतलन के द्वारा मसल दिया जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पचासी नंबर की हम बात करेंगे यहाँ, रिक्त उत्पन्न करने के लिए सूक्ष्म जीवी मृत अवशेषों पर कार्य करते हैं। जो सूक्ष्म जीवी हैं वो मृत अवशेषों पर कार्य करते हैं, तो डिफरेंस कौन से, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आंसर पचासी नंबर का ए ऑप्शन हो जाएगा, खाद उत्पन्न करने के लिए, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 86 नंबर की हम बात करेंगे, निमारी एक नस्ल है, जो एक निमारी है हमारी वो एक नस्ल है, तो किसकी नस्ल है, तो डिफरेंस राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, जो निमारी नस्ल आपकी हो जाएगी वो किसकी हो जाएगी चार ऑप्शन में से, तो डिफरेंस गाय की हो जाएगी, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ यहाँ पर 87 नंबर क्वेश्चन पर हम आते हैं, जिसमें आपसे कहता है पुनगानूर एक नस्ल है, जो पुनगानूर नस्ल है वो किसकी एक नस्ल है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो सतासी नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो ये गाय की नस्ल है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन आता है, तिलहन के उत्पादन में वृद्धि का कारण है, जो तिलहन के उत्पादन में वृद्धि का कारण है वो क्या है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं डियर फ्रेंड्स, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर 88 नंबर का आंसर यहाँ पर हो जाएगा पीली क्रांति, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ 89 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, पशुओं की रेड सिंधी नस्ल निम्नलिखित में से किस घरेलू पशु से संबंधित है? रेड सिंधी जो नस्ल है किससे संबंधित है? तो 89 नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर, तो गाय से संबंधित आपकी हो जाएगी, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 90 नंबर की हम बात करेंगे, पौधे मिट्टी में घोले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करते हैं तथा उन्हें परिवर्तित करते हैं, तो डियर फ्रेंड्स किसको जो है परिवर्तित करते हैं? तो 90 नंबर की हम बात करेंगे मुक्त नाइट्रोजन में परिवर्तित आपके करते हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आपका आता है, केसर का मुख्य उत्पादन राज्य केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है जिसमें केसर का उत्पादन होता है? तो ninety number, ninety one number की हम बात करेंगे तो जम्मू एंड कश्मीर में आपका होता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही आपका हो जाएगा। 92 नंबर आता है, गर्म रेगिस्तान में तथा उनके चारों ओर पवन धूल से बने बनने वाले मृदा को क्या कहा जाता है? तो बनने या बने मृदा को क्या कहा जाता है? तो बानवे नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स, लोएस मृदा उसको बोला जाता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ तिरानवे नंबर क्वेश्चन की डियर फ्रेंड्स, सुनहरा चावल गोल्डन राइस जो है, है आपका, तो तिरानवे नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स यहाँ पर एक ट्रांसजेनिक चावल जो किस्म जिसमें कैरोटीन के लिए जीन तत्व उपलब्ध होता है, तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और चौरानवे नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो सुंदरी पेड़ों की प्रसिद्ध प्रजाति कहाँ पाई जाती है? जो सुंदरी पेड़ों की प्रसिद्ध प्रजाति है कहाँ पर पाई जाती है? तो डियर फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैंग्रोव वन में, तो बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। पचानवे नंबर की हम बात करेंगे, मधुमक्खियों का पालन क्या कहलाता है? जो मधुमक्खियों का पालन है वो क्या कहलाता है? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर एपीकल्चर कहलाता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम छियानवे नंबर क्वेश्चन की, पंत सम्राट प्रजाति जो है किसकी है? जो पंत सम्राट है प्रजाति वो किसकी है? तो छियानवे नंबर की हम बात करेंगे डियर फ्रेंड, तो बैंगन की आपकी हो जाएगी, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सत्तानवे नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति जो है गेहूं की नहीं है? इनमें से कौन सी प्रजाति जो है गेहूं की नहीं है? तो सत्तानवे नंबर का आंसर क्या हो जाएगा डियर फ्रेंड्स, तो जो आपकी क्रांति है वो गेहूं की प्रजाति नहीं है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन आता है जिसमें कहता है जाफराबादी भैंस जो है पाई जाती है, जो जाफराबादी भैंस है आपकी वो किस राज्य में आपकी पाई जाती है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो डियर फ्रेंड्स 98 का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स गुजरात में पाई जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। निन्यानवे नंबर की हम बात करेंगे, गहन पशुधन विकास परियोजना किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ हुई थी? जो गहन पशुधन विकास परियोजना है किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ हुई थी? तो निन्यानवे नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स तो कहाँ थर्ड में हुई थी, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सौ नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, गाय का जीवन काल सामान्यतः कितने वर्षों का होता है? जो गाय का जीवन काल होता है सामान्यतः कितने वर्षों का होता है? तो सौ नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स पंद्रह से पच्चीस वर्ष का, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ एक नंबर क्वेश्चन आपका आता है, मूंगा रेशम का उत्पादन मुख्यतः होता है। जो मूंगा रेशम का उत्पादन है वो मुख्यतः कहाँ से होता है? तो डियर फ्रेंड्स असम से होता है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही होता है, यहाँ पर हो जाएगा। एक सौ दो नंबर क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, रबी एवं खरीफ के अतिरिक्त भारत की तीसरी फसल ऋतु कौन सी है? तो यहाँ पर तीसरी फसल ऋतु कौन सी है? तो एक सौ दो नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड तो जायद आपकी हो जाएगी, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ तीन नंबर की हम बात करेंगे, काटो जलाओ कृषि का मतलब क्या है? जो काटो जलाओ कृषि है उसका मतलब क्या है डियर फ्रेंड? तो एक सौ तीन नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर झूम खेती, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे एक सौ चार नंबर क्वेश्चन की ओर, मुर्रा किसकी एक कसम जो है सॉरी किस्म है आपकी, जो किस्म है आपकी किसकी है एक आपकी मुर्रा, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा एक सौ चार नंबर भैंस की है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन आपका आता है, भारत में सर्वाधिक सरसों का तेल उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? भारत में सर्वाधिक सरसों का तेल जो उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो एक सौ पाँच नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड तो राजस्थान, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ छः नंबर की हम बात करेंगे यहाँ, डबल टोन्ड दूध के लिए पी एफ ए मानक आपका है, कितना है पी एफ ए मानक? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर एक सौ छः नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा डियर फ्रेंड्स वन पॉइंट फैट और आपका नाइन पॉइंट जो है zero N S S N F आपकी है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ सात नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स यहाँ पर सुनहरा रेशा किसे कहा जाता है? फिर से डियर फ्रेंड्स क्वेश्चन आया है, सुनहरा रेशा जो है किसे कहा जाता है? तो पटसन को बोला जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ आठ नंबर की हम बात करेंगे, चिरौड़ी पटसन का उपयोग किस प्रकार की जमीन खेती योग्य बनाई जा सकती है डियर फ्रेंड्स? तो पटसन के द्वारा किसे हम जमीन जो है खेती के लिए बना सकते हैं? तो एक सौ आठ नंबर का जो आंसर है डियर फ्रेंड्स अम्लीय जमीन को खेती के लिए बना सकते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन आपका आता है, फलों जो सॉरी फलों की कृत्रिम तरीके से पकाने के लिए उपयोग में आने वाली गैस कौन सी है जिसके द्वारा हम फलों को पकाते हैं? तो एक सौ नौ नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड एसिटिलीन गैस आपकी होती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ दस नंबर की हम बात करेंगे, मोजरेला पनीर जो पनीर होता है अधिमानतः रिक्त दूध से बनता है। डियर फ्रेंड किसके दूध से? तो एक सौ दस नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड भैंस के दूध से, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा आपका। एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन आता है, T G thirty seven A निम्नलिखित में से फसल की एक किस्म है, किसकी फसल की एक तरीके से आपकी किस्म है आपकी? तो यहाँ पर एक सौ ग्यारह नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर हो जाएगा मूंगफली की, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन आता है, अरहर को आमतौर पर रिक्त के रूप में जाना जाता है। जो अरहर होती है उसको आमतौर पर हम किस जो है रूप में जानते हैं? तो डियर फ्रेंड्स यहाँ पर बात करेंगे एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन की, तो क्या हो जाएगा लाल चना, तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
113 नंबर क्वेश्चन आता है, मूंग के बीज में अंकुरण का प्रकार जो है किस प्रकार का होता है? तो डिफरेंस किस प्रकार का होता है मूंग के बीज में? तो 113 नंबर की हम बात करेंगे तो एपिगैल रूप का होता है, तो यहाँ पर जो है ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और 114 नंबर की हम बात करेंगे, सोयाबीन में रिक्त प्रतिशत प्रोटीन होता है, जो सोयाबीन है उसमें रिक्त जो है प्रतिशत प्रोटीन कितना होता है? तो 114 नंबर की हम बात करेंगे तो क्या हो जाएगा डिफरेंस चालीस परसेंट, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो 114 नंबर की हम बात करेंगे तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बात करेंगे 115 नंबर क्वेश्चन की, मूंगफली के बीच में सामान्य रूप से रिक्त प्रतिशत जो है प्रोटीन और रिक्त प्रतिशत जो है तेल पाया जाता है किसमें? मूंगफली के बीज में। तो यहाँ 115 नंबर की हम बात करें डिफरेंस तो कितना, तो यहाँ पर 25 से 45, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 116 नंबर की हम बात करेंगे, कपास रिक्त परिवार से संबंधित है, जो कपास है वो कौन से परिवार से संबंधित है? तो यहाँ पर 116 नंबर की हम बात करें डिफरेंस तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मालवेसी से, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 117 नंबर क्वेश्चन आता है, तंबाकू में टॉपिंग का मतलब क्या है? जो तंबाकू उसमें टॉपिंग का मतलब क्या है? तो 117 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स यहाँ पर टर्मिनल कलियों को हटाना, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 118 नंबर की हम बात करेंगे, सेकंड फोर डी रिक्त एक आपका है, एक क्या है? तो 118 नंबर की हम बात करें डिफरेंट क्या हो जाएगा? ए और बी, यानी बी साइड से और आपका क्या है ग्रोथ रेगुलेटर्स आपका है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 119 नंबर आता है, गेहूं में पहली रिकॉर्ड जो रिटार्डेड सिंचाई सामान्यतः रिक्त पर करने की अनुशंसा की जाती है। तो 119 नंबर की हम बात करें डिफरेंस शीर्ष मूल प्रस्फुटन के चरण में, तो डिफरेंस यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी के साथ बात करेंगे 120 नंबर क्वेश्चन की हम, राज सैंतीस पचासी निम्नलिखित फसल की एक किस्म जो है किसकी है वैरायटी? तो 120 नंबर की हम बात करें डिफरेंस तो गेहूं की वैरायटी आपकी है सैंतीस पचासी, तो डिफरेंस बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 121 नंबर क्वेश्चन आता है आपका, भदावरी भैंस की उत्पत्ति स्थान कहाँ है? जो भदावरी भैंस है उसका उत्पत्ति स्थान कहाँ है? तो 121 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स तो उत्तर प्रदेश में, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 122 नंबर की हम बात करेंगे, भारत में गौवंशीय पशु में सर्वोत्तम द्विकाजी नस्ल जो है किसकी है? गौवंशीय जो है पशुओं में जो सर्वोत्तम द्विकाजी नस्ल जो है किसकी है? तो 122 नंबर की हम बात करेंगे डिफरेंस यहाँ पर, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कांकरेज हो जाएगा, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 123 नंबर की हम बात करेंगे, निम्न में विदेशी नस्ल की गाय कौन सी है? तो डिफरेंस यहाँ पर कौन सी हो जाएगी? तो 123 नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर अंगोला आपकी हो जाएगी, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 124 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सी दुधारू नस्ल की जो है गाय है? दुधारू नस्ल की जो गाय है वो कौन सी है डियर फ्रेंड्स? और राइट आंसर क्या हो जाएगा? साहिवाल, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
125 नंबर क्वेश्चन आता है आपका, कृषकों के मित्र जो है कौन है? तो डिफरेंस राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? जो कृषकों के मित्र हैं आपके, तो 125 नंबर का आंसर होगा डिफरेंस केंचुआ आपके हो जाएंगे, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 126 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस फसल का वर्णन इस प्रकार किया गया है? यह एक फसल है जिसका उपयोग भोजन और चारों दोनों के रूप में किया जाता है और ये खरीफ की फसल है जिसे 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच तापमान की आवश्यकता होती है और ये पुरानी जलोढ़ मिट्टी में अच्छी तरह से बढ़ती है यहाँ पर। तो 126 नंबर की हम बात करें डिफरेंस क्या मक्का यहाँ पर होती है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 127 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, झारखंड में खेती का आधुनिक आदिम जो रूप है क्या कहलाता है? सीजीएल प्री 2022 की परीक्षा में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो क्या कहलाता है? तो 127 नंबर की हम बात करें डिफरेंस तो कुर्बा आपका कहलाता है, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 128 नंबर की हम बात करेंगे, मिट्टी की अम्लीय प्रकृति और उच्च की जो है रिक्त की उच्च सांद्रता द्वारा दर्शाई जाती है, तो किसके द्वारा? तो 128 नंबर की हम बात करें डिफरेंस हाइड्रोजन के द्वारा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ उनतीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, वर्ष रिक्त में भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने हरित क्रांति की शुरुआत करने के लिए गेहूं क्रांति शीर्षक के विशेष में डाक टिकट जो है जारी किए थे। तो डिफरेंस कब किए थे? तो एक सौ उनतीस नंबर की हम बात करेंगे तो उन्नीस सौ अड़सठ में, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 130 नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है प्रणाली को पहली बार उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ रिक्त के लिए पेश किया गया था और बाद में अनावश्यक खाद्य फसलों को शामिल करने में जो है इसके लिए किस इसका जो है विस्तार किया गया था। डिफरेंट किसका किसकी खेती के लिए डिफरेंट किसको पेश करने के लिए 130 नंबर की हम बात करें डिफरेंस गेहूं के लिए, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 131 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सी मध्य और दक्षिण भारत के अर्ध शुष्क क्षेत्र की एक मुख्य खाद्य फसल है? तो डिफरेंस 131 नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ज्वार आपका हो जाएगा, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 132 नंबर क्वेश्चन आता है, बागवानी की वह शाखा जो सब्जियों के उत्पादन, भंडारण, प्रसंस्करण और विपणन के संबंध से संबंधित है रिक्त कहलाती है, तो क्या कहलाती है डियर फ्रेंड्स? तो एक सौ बाईस, एक सौ बत्तीस नंबर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा डियर फ्रेंड्स? पोमोलॉजी यहाँ पर, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 133 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा भूक्षरण का सबसे कम दिखाई देने वाला रूप है? तो 133 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड तो क्या है? परत अपरदन आपका हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आते हैं 134 नंबर क्वेश्चन पर, यहाँ पर अन्यों की तुलना में निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी जो है काजू की वृद्धि के लिए अधिक उपयुक्त है? काजू की वृद्धि के लिए अधिक उपयुक्त है। 134 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड तो लाल लेटेराइट मिट्टी यहाँ पर, तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
पैंतीस नंबर की हम बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी भूस्खलन की व्यापक समंग तकनीक जो है नहीं है? तो 135 नंबर की हम बात करें डिफरेंट, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, भूस्खलन को रोकने के लिए वनस्पति आवरण में कमी जो है आपकी है, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम 136 नंबर क्वेश्चन पर, काली मिट्टी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा जो कथन है वो गलत है? तो यहाँ पर चार कथन दिए गए हैं, काली मिट्टी के बारे में आपको बताना है कौन सा कथन जो है गलत है। तो एक तो छत्तीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा, इसमें फास्फोरस प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ सैंतीस नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी जो है राज्य सूरजमुखी की खेती से अग्रणी है? सूरजमुखी की खेती की अग्रणी है, तो डिफरेंस एक सौ सैंतीस नंबर का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, कर्नाटक आपका हो जाएगा, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन आता है, फसल उत्पादन के लिए पौधे और मृदा विज्ञान के अनुप्रयोग को रिक्त के नाम से जाना जाता है। तो एक सौ अड़तीस नंबर की हम बात करें उसे घास विज्ञान क्या कहा जाता है, एग्रोस्टोलॉजी के नाम से जाना जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ उनतालीस नंबर की हम बात करेंगे, सी एस सी पी की जो फुल फॉर्म आपसे पूछी गई है तो क्या होता है, तो एक सौ उनतालीस नंबर की बात करेंगे, जो सी एस सी पी की फुल फॉर्म होती है वो होती है commission for agriculture customs and prices, commission for agricultural customs and prices आपकी जो है फुल फॉर्म होती है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही हो जाएगा। एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन आता है, भारतीय मृदाएं, राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण एवं भूमि उपयोग नियोजन ब्यूरो रिपोर्ट प्रकाशन संख्या 94 के अनुसार किस प्रकार की मृदा जो है प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है आपकी। तो 140 नंबर की हम बात करें डिफरेंस यहाँ पर, तो कौन सी हो जाएगी यहाँ पर, आदि मृदा आपकी हो जाएगी, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 141 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी तिलहन की एक किस्म है, यानी आपको जो तिलहन की एक वैरायटी है इनमें से कौन सी है, तो 141 नंबर की हम बात करें डिफरेंस तारा मीरा हो जाएगी, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 142 नंबर क्वेश्चन आपका होता है, आई सी ए आर भारत में कृषि और अनुसंधान के समन्वयन के लिए एक स्वायत्त निकाय है, आई सी ए आर की जो है फुल फॉर्म क्या है, तो डिफरेंस यहाँ पर 142 नंबर का जो आंसर होगा, आई सी ए आर की जो फुल फॉर्म है आपकी Indian council of agricultural research आपका हो जाएगा, Indian council of agriculture research आपका हो जाएगा, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 143 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, मृदा के किस हिस्से में खनिज पदार्थ, पोषक तत्वों और जल के साथ कार्बनिक पदार्थ जो है समाविष्ट होते हैं आपके, तो 143 नंबर का आंसर क्या हो जाएगा, चार ऑप्शन में से, तो डिफरेंस यहाँ पर हो जाएगा संस्थान यानी हॉरिजन आपका ए यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ 144 नंबर क्वेश्चन आता है, चूना पत्थर और डोलोमाइट जैसी घुलनशील चट्टानों के अपक्षय के कारण रिक्त मैदानों का निर्माण होता है, रिक्त मैदानों का जो है निर्माण होता है, तो 144 नंबर की हम बात करें डिफरेंस कृष्ण मैदानों का निर्माण होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। और इसी के साथ 145 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा आमतौर पर कृषि में उपयोग किए जाने वाले उर्वरकों में पाए जाने वाले एक मूलभूत पादप पोषक तत्व आपका कौन सा है? तो 145 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, इसमें पोटेशियम आपका होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर 146 नंबर क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा कारक जो है कृषि भूमि की उर्वरता हानि के लिए उत्तरदायी नहीं है? भूमि की उर्वरता हानि के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो 146 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, उच्च मृदा का धनायन विनिमय क्षमता आपकी डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर भारत में खरीफ की फसल और दक्षिण भारत में रबी की फसल है यहाँ पर, तो कौन सी है? तो यहाँ पर एक सौ सैंतालीस नंबर का जो आंसर होगा डियर फ्रेंड्स, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तिल आपकी हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन आपका आता है, निम्न में से कौन सी फसल जो है दक्षिणी राज्यों में पूरे साल उगाई जाती है? दक्षिणी राज्यों में जो है पूरे साल उगाई जाती है। तो 148 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो हो जाएगा चावल, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सी मृदा भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता वाले क्षेत्रों में पाई जाती है? तो डियर फ्रेंड्स एक सौ उनचास नंबर की हम बात करेंगे तो दलदली मृदा आपकी, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और 150 नंबर क्वेश्चन आपका आता है, किसी देश के प्रति शुद्ध खेती योग्य क्षेत्र की कुल जनसंख्या उसके रिक्त को संदर्भित करती है। तो 150 नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्य की घनत्व आपका होता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ इक्यावन नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा कारक जो है मृदा निर्माण के लिए उत्तरदायी नहीं है? कौन सा कारक है जो मृदा के निर्माण के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो एक सौ इक्यावन नंबर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। मवेशी से चराना जो पृथ्वी हमारी जो भूमि है वो हमारा मृदा निर्माण के लिए उत्तरदायी नहीं है, ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और एक सौ बावन नंबर की हम बात करेंगे यहाँ पर, फसल उत्पादन के लिए पौधे और मृदा विज्ञान के अनुप्रयोग को रिक्त के नाम से जाना जाता है। तो फसल उत्पादन के लिए पौधे और मृदा विज्ञान के जो अनुप्रयोग होते हैं उनको किस नाम से जानते हैं? तो डिफरेंस यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? एग्रोनॉमी के नाम से, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन आता है आपका, घास जैसे सभी प्रकार के पौधे जिनमें माड़ीदार खाद बीजक होती हैं क्या कहलाती हैं? डियर फ्रेंड्स, तो यहाँ पर एक सौ तिरपन नंबर की हम बात करेंगे, अनाज आपके कहलाते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ चौवन नंबर की हम बात करेंगे, काफ़ी सिफारिश की जाने वाली खाद्य पदार्थ ब्रोकली सब्जियां किस प्रकार से परिवार से जो है संबंधित हैं? तो एक सौ चौवन नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड, तो किससे? फूल गोभी से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर बी है सही हो जाएगा। और इसी के साथ बढ़ेंगे यहाँ पर हम नेक्स्ट चैप्टर जो है आता है आपका, नेक्स्ट चैप्टर है आपका फिफ्टीन नंबर चैप्टर, जिसमें हम बात करेंगे डियर फ्रेंड्स वैज्ञानिक नाम। तो डियर फ्रेंड्स, अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और पास के बेल आइकन को जरूर दबा लेंगे डियर फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास आपकी है ये। तो डियर फ्रेंड्स चलिए देखते हैं हम इस चैप्टर के जो है और यहाँ पर जो है इसका लास्ट चैप्टर जो है हम ये डिस्कस कर रहे हैं डिफरेंस जो है मैराथन का। तो यहाँ पर इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम देखते हैं। तो डिफरेंस आपसे पहला क्वेश्चन जो है, कैनिस लुपस आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? जो कैनिस लुपस है किसका जो वैज्ञानिक नाम है, तो डिफरेंट किसका हो जाएगा? जो धूसर भेड़िया है उसका नाम होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ सही हो जाएगा। So option number C, sorry C बिल्कुल सही हो जाएगा। कैप्रा एगाग्रस हिरकस को सामान्य रूप से रिक्त के नाम से जाना जाता है। कैप्रा एग्राग्रस जो हिरकस है किसको कहते हैं? तो सेकंड नंबर की हम बात करें डिफरेंस बकरी को हम कहते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर थर्ड नंबर की, मेगा स्पेप जो मेगाप्टेरा है आपका, आपका नाबे एंगली का सामान्य नाम क्या है आपका? जो मेगाप्टेरा और नाबे एंगली जो है आपका क्या नाम है इसका, जो है वैज्ञानिक नाम है किसका? तो थर्ड नंबर की हम बात करें डिफरेंट तो किसका, कुबड़ वाली व्हेल का। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चार नंबर की हम बात करेंगे, पासर डोमेस्टिकस को आम भाषा में रिक्त के नाम से जाना जाता है। पासर डोमेस्टिकस जो है रिक्त को आम भाषा के रिक्त के नाम जाना जाता है। तो डिफरेंट चार नंबर की हम बात करें डिफरेंस गौरैया को, गौरैया को क्या कहते हैं? पासर डोमेस्टिकस बोलते हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पाँच नंबर की हम बात करेंगे, किस फूल का जो है वानस्पतिक नाम जो है नॉर्सिस आपका जो है नॉर्सिसस है आपका। तो पाँच नंबर की हम बात करें डिफरेंट किसका, डैफोडिल का है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और सिक्स नंबर की हम बात करेंगे, मेलस प्यूमिला रिक्त वृक्ष का वानस्पतिक नाम है क्या? मेलस प्यूमिला जो है आपका है, किसका है? तो सिक्स नंबर की हम बात करें डिफरेंस सेब का है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसी के साथ सात नंबर क्वेश्चन आपका आता है, सिट्रलस लेटिनस जो है किसका वानस्पतिक नाम है आपका है? ये सिट्रलस आपका लेटिनस है वो किसका वानस्पतिक नाम है? तो सात नंबर की हम बात करें डिफरेंस तो तरबूज का है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और आठ नंबर आता है, बोस म्यूटस किसका वैज्ञानिक नाम है? जो बोस म्यूटस है आपका किसका रासायनिक नाम है, सॉरी वैज्ञानिक नाम है। तो आठ नंबर की हम बात करें डिफरेंस जंगली यॉक का, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर हम आपके नौ नंबर क्वेश्चन की, मयूर का जो है मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है डिफरेंस? तो बहुत ही आसान होगा डिफरेंस, थोड़ा कुछ जो कुछ स्टूडेंट को पता भी होगा। तो क्या हो जाएगा, पावो क्रिस्टे क्रिस्टे अब जो है क्रिस्टेट्स हो जाएगा आपका मयूर का। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर बात करेंगे यहाँ पर दस नंबर क्वेश्चन की, शेर की पूंछ जैसे लाइन टोल्ड मैका को क्या कहा जाता है? तो मैका को जो है क्या कहा जाता है? तो दस नंबर की हम बात करें उसे बियर्ड लंगूर बोला जाता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपका आता है, रिक्त को आमतौर पर कोम्ब जेली के नाम से जाना जाता है। कोम्ब जेली के नाम से किसको जाना जाता है? तो ग्यारह नंबर की हम बात करेंगे टीनोफोरा को। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बारह नंबर की हम बात करेंगे, आम का वानस्पतिक नाम क्या है? आम का जो वानस्पतिक नाम है वो क्या है? तो बारह नंबर की हम बात करेंगे मैंगीफेरा आपका जो है इंडिका हो जाएगा आपका, मैंगीफेरा इंडिका आपका हो जाएगा। तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
तेरह नंबर क्वेश्चन आता है, पर्सिया अमेरिकाना को आमतौर पर रिक्त के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है पर्सिया अमेरिकाना को? थर्टी नंबर की हम बात करेंगे एवोकेडो के नाम से, तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। चौदह नंबर की हम बात करेंगे रोजा हेस्विकस जो है किसका वैज्ञानिक नाम है? हेस्विकस जो है रोजा हेस्विकस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो चौदह नंबर की हम बात करें डियर फ्रेंड तो किसका गुड़हल को हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आता है और क्लास का लास्ट क्वेश्चन डियर फ्रेंड्स, अफीम का वास्तविक नाम क्या है? आपका वानस्पतिक नाम क्या है? तो फिफ्टीन नंबर की हम बात करेंगे तो आपका पाइपियर आपका जो सोमनीफेरम आपका हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड क्लास कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे, क्लास को लाइक जरूर करेंगे, शेयर जरूर करेंगे चैनल डियर फ्रेंड्स। इसका जो विविध चैप्टर है डियर फ्रेंड्स वो जो है कंप्लीट नहीं हो पाया है, वो मैं पीडीएफ के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो डियर फ्रेंड्स आज जो है हमारी बायोलॉजी की कंप्लीट मैराथन ख़त्म हो चुकी है, उसी के साथ बढ़ेंगे हम नेक्स्ट मैराथन के साथ मिलेंगे। तो जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।